हेलो, अस्सलाम वालेकुम, welcome to another episode of the Pakistan Experience. अवाम की भरपूर फरमाइश पर आपकी भरपूर तालियों से इस्तकबाल कीजिए Content Creator, Journalist, rationalist Syed Muzammil Shah. कैसे हैं आप?
बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसे हैं?
मैं बिल्कुल ज़बरदस्त। अवाम ने पाँच सौ हज़ार सवाल भेज दिए हैं, तो हम सवालों का सिलसिला आज शुरू करेंगे। बट उससे देखें, ऑलरेडी वो स्माइल कर रहे हैं। इतने लोगों ने मुझे मैसेज किया कि इतने सड़े हुए और इतने सीरियस क्यों रहते हैं, हम मिलते भी हैं तो नाराज़ रहते हैं। हम लाइक पता नहीं आप लोग क्या करते हैं, मेरे साथ तो बड़े खुश रहते हैं जब भी हम मिलते हैं।
बस वो लाहौर आके आपने खाना खिलाया था, तब से मैं खुश हूँ।
आ, और मैंने एक्सपोज भी तो किया था आपको।
हाँ, वो तो पूरी दुनिया में फैल गई वीडियो।
<laughs> लोगों को पता नहीं क्या लगेगा। इनका एक परफ्यूम था जो शेर के शेप में था, तो हमने शेर हमारा पटवारी एक्सपोज किया था इससे पहले कि कुछ और रूमर्स फैल जाएं। Let's just maybe jump into के रिसेंट हमारे हालात क्या हो रहे हैं, उन पे आपकी राय लेते हैं, फिर लोगों के सवालों पर आएंगे। Hard to look past Arshad Sharif's murder, and anybody who calls it anything other than murder is lying to you. Uh, what are your general thoughts?
Well, it's very difficult to say because it's very shady. इस तरह के जितनी भी असैसिनेशंस होती हैं दुनिया भर में, उसको फिगर आउट करना बड़ा मुश्किल है कि पिन पॉइंट कर दें इसने किया इसने नहीं किया। बट सबसे मैं समझता हूँ कि जो चीज़ प्रोब्स ज़्यादा होनी चाहिए पहले कीनिया जाने से पहले, वो ये होनी चाहिए कि यहाँ से किसने भगा दिया उनको, क्योंकि प्रेशराइज किसने किया, यहाँ से जाने पे किसने मजबूर किया। तो आपको पता बड़ा एक नया अनप्रेसिडेंटेड इवेंट हुआ था कि DG ISI और DG ISPR ने मिल के प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, और उसमें DG ISPR ने यही बताया था कि KP गवर्नमेंट की प्रोटोकॉल वाली गाड़ी पे बैठ के वो पेशावर एयरपोर्ट पहुंचे, ग्रीन नंबर प्लेट वाली पे, और उसके बाद जो थ्रेट अलर्ट आया था वो भी KP गवर्नमेंट की तरफ से आया था। तो मैं समझता हूँ बड़ा कन्फ्रंटेशन का माहौल है, क्योंकि खान साहब ने तो ओपनली कह दिया कि इसके पीछे कौन है मैं जानता हूँ, इन्होंने मरवाया है, अब इन्होंने कौन है वो तो वही बता सकते हैं, लेकिन उन्होंने भी कह दिया कि मुझे नाम पता है। तो मेरा ख्याल है कि overall it's very difficult to say कि आया असैसिनेशन थी या फिर किस सर्कमस्टांसेस के अंदर उनकी किलिंग की गई है, क्योंकि जो शवाहिद कह रहे हैं, जो कीनिया के अंदर जो वाकया हुआ है उसमें बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिसका आंसर कोई भी नहीं है। लेट्स से जो खुरम और एक और बंदा था साथ, उसका कोई इंटरव्यू सरफेस नहीं किया, तस्वीर एक आधी आई है वो भी कंफर्म नहीं है कि ये है भी या नहीं है, और राना सनाउल्लाह साहब ARY का मुलाजिम कह रहे हैं उनको, ये भी नहीं पता कि वाकई वो हैं या नहीं है। लेकिन सलमान इकबाल साहब की रेजिडेंस पे वो स्टे कर रहे थे, वहाँ पे रेजिडेंस तो नहीं जो अरेंज करवाई थी उन्होंने। शहजाद अकबर का भी नाम आ रहा है कि दुबई के अंदर उन्होंने स्टे करवाया, अड़तालीस घंटे का उनको डेडलाइन दी गई कि आप यहाँ पर 48 आवर्स रह सकते हैं, इसके बाद आपको जाना पड़ेगा। लंदन ने वीज़ा डिनाई कर दिया। तो बड़ा एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट है कि ऐसे वो मुल्क बदर होके सेल्फ एग्जाइल ही कह लें इसको, और वहाँ पर जाके उनको इस तरह से जो है वो मारा गया है। और बिल्कुल एक बहुत ज़्यादा फियर की फ़ज़ा मैं समझता हूँ, ख़ासतौर पे जर्नलिस्ट की जो कम्युनिटी है उनके अंदर इस वक्त मुझे भी बहुत से लोगों ने इतने मैसेज किए कि ये क्या हो रहा है और पता नहीं बाकी सबकी लाइफ सिक्योर है या नहीं है, क्योंकि एक ज़ाहिर बात है पेट्रीफाइड हो जाते हैं ना लोग जब ऐसी कोई इंसिडेंस होता है तो फिर वो कनेक्ट करना शुरू कर देते हैं कि यार आप भी ऐसे, और लोगों को भी थ्रेट्स मिलना शुरू हो जाते हैं, लोग भी समझाने लग जाते हैं, तो एक सेंसरशिप की फ़ज़ा सी बन गई है।
हम्म। हम्म।
और यही है कि इसके ऊपर मैं नहीं समझता कोई भी इंक्वायरी सामने आने वाली है इस तरह की जो ऑब्जेक्टिव हो, क्योंकि पहले भी ऐसे बहुत से वाक़यात हुए हैं, इंटरनेशनली भी होते हैं, नहीं समझ आती किसने किया क्या किया है। और मैंने भी केनियन जर्नलिस्ट के इंटरव्यू किए थे एक दो के, तो उन्होंने कहा कुछ भी नहीं होगा, पुलिस वाले जो हैं वो उनको ज़्यादा ज़्यादा सस्पेंड कर देंगे और क्या होगा, कुछ भी नहीं होना। और ऑफिसर्स ऑफ द लॉ हैं, अगर वो चेक पोस्ट से गुजर रहे थे, अब काफ़ी फैक्ट्स भी हैं, बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि ये कोइंसिडेंस भी हो सकता है कि काले शीशों वाली गाड़ी रात को सिग्नल पे नहीं रुकती और उसके बाद पीछे से फायर किए जाते हैं उसके ऊपर, और अगर तो वाकई असैसिनेशन अटेम्प्ट थी तो साथ वाले बंदे को क्यों छोड़ दिया? इतना तो कोई बेवकूफ़ नहीं होता ना कि एविडेंस छोड़ दे और बाद में उसका इंटरव्यू भी सामने आ सकता है, वो कोई स्टेटमेंट भी दे सकता है। तो टारगेटेड असैसिनेशन जो है वो कहना, इसमें दो ओपिनियंस हैं and and it's very difficult for me to draw any rational conclusion out of this.
Um, I would say कि टारगेटेड असैसिनेशन ही है, because uh, I do believe in that. I I do pay a lot of credence to the idea कि गोली अंदर से मारी गई है, क्योंकि अगर आप पहली जो आप सिग्नल की बात की, सिग्नल तो नहीं था, रोड पे पत्थर पड़े हुए थे रात को, मिडल ऑफ नोवेयर अगर रोड पे पत्थर पड़े हुए हों, कीनिया हो, कराची हो, Pakistan हो, most people will not stop there.
Hmm.
फिर आपने टायर पे गोली नहीं मारी, फिर आपने गोली मारी, आपने भी लैंड क्रूजर की तस्वीर पोस्ट की थी, उसमें इतने ज़्यादा बुलेट होल्स थे। सो दिस आइडिया कि उनको क्लोज रेंज गाड़ी के अंदर से या कहीं और गोली मारी गई है और फिर गाड़ी से सबको उतार के गाड़ी में गोली मारी गई है ताकि लगे कि आपने दूर से शूट आउट किया, क्योंकि अगर गाड़ी में तीन लोग हैं, ड्राइवर को भी कुछ नहीं हुआ, आ, पीछे जो बैठा हुआ था उसको भी कुछ नहीं हुआ, डायरेक्ट arshad sharif के सर में जाकर लगी है गोली। तस्वीर जो ग्रूसम सी है आपने भी देखी होगी, इट जस्ट फील्स लाइक ये क्लोज रेंज गोली पड़ी है, this this does not feel like दूर से गोली आई है।
बिकॉज मैंने अपनी वीडियो के अंदर भी यही कहा था कि ये कह देना कि ये गोली इस तरह से मारी गई है कि गाड़ी को रोकना है, ये नहीं लग रहा, क्योंकि ड्राइवर को की साइड पे फायर नहीं हुआ और सामने से भी कोई फायर नहीं है। पुलिस का एक वर्जन ये भी सामने आ रहा था कि हमने आइडेंटिफाई करने को कहा, उन्होंने नहीं किया, फिर हमने फायर किया। तो उसके लिए भी लोग फिर ये पूछ रहे हैं कि अगर गाड़ी रुकी ही नहीं तो आइडेंटिफिकेशन कैसे मांगी आपने। तो मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि बिल्कुल एक ऑब्जेक्टिव बात कर देना इसके ऊपर अभी बहुत मुश्किल है, और अनलेस के कोई यूएन का कमीशन नहीं बनता, क्योंकि केनियन गवर्नमेंट और पाकिस्तानी गवर्नमेंट दोनों के वर्जन पे मैं तो ट्रस्ट नहीं करूंगा, लोगों का मुझे पता नहीं है।
अल जजीरा की डॉक्यूमेंट्री है इसके ऊपर, में कीनिया की पुलिस के कुछ ऑफिसर्स कन्फेस कर रहे हैं कि हमारे दस स्क्वाड्स हैं, हम गिरफ्तार नहीं करते, हम सिर्फ गन डाउन करते हैं और उसके पैसे लेते हैं। और लास्ट मंथ भी दो इंडियन सिटीजन भी गायब हुए थे वहाँ पे और मेरा ख्याल है मारा गया था उनको भी इस तरह से।
Exactly.
तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे करप्शन और रॉट बहुत है पुलिस के अंदर भी। तो ये कहना कि कीनियन गवर्नमेंट की जो इंक्वायरी होगी वो ऑब्जेक्टिव होगी या फिर पाकिस्तानी गवर्नमेंट की होगी जो कि अपनी सॉइल पे जर्नलिस्ट को नहीं छोड़ती, तो ये बड़ा डिफिकल्ट है। तो मैं तो यही कहूँगा कि अनलेस स्कॉटलैंड यार्ड की टाइप की कोई चीज़ हो या यूएन की कमीशन जो है वो प्रोब करे इसको, तो मेरे लिए ट्रस्ट बड़ा मुश्किल है। बाकी जहाँ तक उंगली उठाने का माजरा है तो वो यही है कि वो उसी तरफ उठनी चाहिए जिन्होंने हमेशा से मुश्किलात पैदा की हैं सहाफ़ियों के लिए और उनकी आवाज़ों को बंद किया है। और Pakistan के अंदर हो या बाहर हो, आपने देखा है कितने मसाइल फेस किए हैं। Pakistan is the fifth most dangerous country for journalist to work in. तो ये एविडेंट है कि यहाँ पर सबसे बड़ी जो हॉस्टिलिटी जर्नलिस्ट को फेस करनी पड़ती है वो स्टेट की तरफ से ही फेस करनी पड़ती है।
I agree with you 100%। अगर आपके घर में एक बिल्ली हो जो बार बार ग्लास तोड़ती रहती हो और आपको पता हो कि यार ये इस दफ़ा इस बिल्ली ने ही तोड़ा है, फिर आप छः सात बिल्लियाँ घर ले आएँ और फिर आप घर आएँ और ग्लास टूटा हुआ हो, तो आपको नहीं पता छः सात में से किसने किया है, लेकिन जो बिल्ली हर दफ़ा ग्लास तोड़ती थी शक उसी पे जाना चाहिए। अ, खुशाइन बात है कि ये जो लोग हम जैसे लोगों को अ, गद्दार बोलते थे, भगोड़े बोलते थे, बोलते थे कि हम लोग Pakistan के ख़िलाफ़ हैं और हमारे ख़िलाफ़ शोज़ किए जाते थे, अब वो लोग आ, कह रहे हैं यही सारी बातें जो हम इतने टाइम से कह रहे थे। आ, खान साहब के टाइम में जब जर्नलिस्ट पर तशद्दुद हो रहा था, अगवा हो रहे थे, तब कैबिनेट मिनिस्टर्स फवाद चौधरी जैसे टीवी शोज़ पे जा जाके मजाक उड़ाया करते थे, आ, यही जर्नलिस्ट bol पे, ary पे मजाक उड़ाया करते थे, लोगों को गोलियां लगने पे मजाक उड़ाया करते थे। Do you feel like they're coming to a realization that maybe they were wrong there?
I think it's completely momentary और इसमें इस, इनकी कोई आइडियोलॉजिकल जो है वो सॉलिड ग्राउंड नहीं है कि इसकी बेसिस के ऊपर हमेशा के लिए अब ये विजनरी बन जाएंगे या इनको समझ आ जाएगी कि सहाफ़ती आवाज़ों को बंद करने वाले कौन हैं। तो ये सिर्फ और सिर्फ एक नैरेटिव की गेम है। arshad sharif साहब के केस को अलहदा कर दीजिए, उसके अलावा जो दीगर सहाफ़ी हैं मुल्क के अंदर, जैसे इमरान रियाज खान का नाम ले सकता हूँ, साबिर शाकिर का नाम ले सकता हूँ, इसके अलावा एक दो और भी जर्नलिस्ट हैं जिन
ये सहाफ़ी हैं, ये ये लोग सहाफ़ी सहाफ़ी कैटेगरी में आए?
तो वैसे तो इमरान रियाज साहब परसों कंटेनर पे खड़े हुए थे खान साहब के साथ, बिल्कुल खड़े होके ना वो हाथ ला रहे थे अवाम की तरफ। तो ये है कि इन लोगों के साथ जो मसाइल पेश आ रहे हैं वो इसलिए नहीं आ रहे कि इन्होंने एक लॉजिकल स्टांस लिया और इन्होंने अनबायस्ड रिपोर्टिंग की और फिर इनके खिलाफ जो है वो स्टेट ने सेंसरशिप करना शुरू कर दी। ये वो लोग हैं जिन्होंने हाथ मिलाया था रियासत के साथ और बाद में सारी पर्क्स लेके उनसे कहा कि हम जा रहे हैं, खुदा हाफिज़, अब हम खान साहब के साथ हैं। So they are the community of journalist who just defected जिन्होंने स्टेट के साथ कुछ अल्टीरियर मोटिव्स के लिए मुआहदे कर रखे थे। इमरान रियाज साहब तो खुद जाकर अपनी जो लॉयर्स फोरम है पीटीआई का, उससे खिताब भी करते हैं और वहाँ जाके कहते हैं कि आपने ला के हमें सबूत दिखाए थे नवाज शरीफ के और जरदारी के खिलाफ, अब आप ही कह रहे हैं कि उनको ले आओ, ये हम कबूल नहीं करेंगे। तो भाई एज अ सहाफ़ी तुम्हारा काम ये है कि तुम उनसे पूछो कि आप होते कौन है हमें ला के सबूत दिखाने वाले कि किसने करप्शन की है किसने नहीं की। मतलब आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल क्लैरिटी भी ज़ीरो है कि आपको पता नहीं है कि किसका क्या काम है किसका क्या नहीं है। जिस तरह खान साहब ने कल कह दिया कि तो लग जाए मुझे क्या है। इसके अलावा असद उमर साहब ने क्या कहा कि हमने इस्टेब्लिशमेंट से मुलाकातें करते हुए कोई गैर आइनी मुतालबा नहीं किया, सिर्फ ये कहा इलेक्शन करवा दें। असद उमर को यही नहीं पता इलेक्शन फौज नहीं करवाती, ठीक है। इसके अलावा खान साहब ने क्या कहा जी कि सॉरी असद उमर ने दोबारा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हमने अगर सिर्फ ये मसला था कि आपको एक्सटेंशन चाहिए थी, उसके लिए आपने हमें उखाड़ के बाहर फेंक दिया, तो वो तो हम भी आपको देने को तैयार थे। ये है एंटी इस्टेब्लिशमेंट इन लोगों का और इनके साथ जो सहाफ़ी काम करते हैं उनका। तो ये सिर्फ वो लोग हैं जिनके लिए मेरी कोई ख़ास सिंपथीज नहीं है।
हम्म।
अगर इनको मारे पड़ रही हैं तो ये इसीलिए पड़ रही हैं कि उन्होंने पहले फार्म हाउसेस जो खड़े किए हुए हैं अरबों रुपए के, वो कहाँ से आए हैं। मैंने अपनी इन आंखों से बहुत से सहाफ़ियों को मोटरसाइकिलों से एस क्लास मर्सिडीज चलाते हुए देखा है लाहौर के अंदर, जो सिर्फ और सिर्फ इसी बिना पे अमीर हुए हैं कि एकदम से पैसा पता नहीं कहाँ से आया। तो अगर इन पे एसेट बियॉन्ड मीन्स के केस बने तो ये सारे अंदर चले जाएंगे, because they don't have any justification of their assets. ये सारे इसी तरह से आए हैं जिस तरह अब इनसे छीना जा रहा है।
हम्म।
तो यही चीज़, अगर आपने चंद माफियाज के साथ हाथ मिलाना होता है तो आप आ तो सकते हैं लेकिन जा नहीं सकते। तो इन्होंने सिर्फ डिफेक्ट किया है और सर्टन जो इनकी अंडरस्टैंडिंग्स थी वो तोड़ी हैं, इसीलिए इनको अब मार पड़ रही है। जिन लोगों ने कभी कॉपरेट नहीं किया उनके लिए इतना मसला नहीं है आजकल। और आज खान साहब अगर इस्टेब्लिशमेंट के हक में हो जाएं तो ये सारे भी एक बैंड वैगन बना के ना उनके हक में बात करना शुरू कर देंगे। फिर एक और बात, थोड़ी बात लंबी हो रही है, वो ये कि इन सारे लोगों की अगर आप सोशल जो बिलीफ्स हैं उन पे बात करें तो it's rotten to the core. इतना बुरा हाल है इनके माइंड्स का कि पॉलिटिक्स में तो एंटी इस्टेब्लिशमेंट है लेकिन ख़वातीन के खिलाफ बात करते हैं। समबडी लाइक समी इब्राहिम जो कि ओपनली टीवी पे आके जेनोसाइड की कॉल दे रहा है माइनॉरिटीज़ के लिए, उसके हक के लिए मैं बात करूं। मतलब हर बंदा मुझे आकर कहता है कि यार आजकल सहाफ़ियों पर तशद्दुद हो रहा है, तुम बोलते नहीं हो। तो मैं यही कहता हूँ कि भाई उनके बिलीफ सुने हैं आपने। मैं तो सिर्फ ये कहता हूँ कि फ्रीडम सिर्फ वो डिजर्व करता है जो रेसिप्रोकेट करना जानता है फ्रीडम को, who is ready to give up freedom for others as well, जो अपनी राय दूसरों पे ना थोपता हो, सिर्फ उसके लिए फ्रीडम होनी चाहिए। तो इसमें मेरी कोई डिलूजनल सेंस नहीं है फ्रीडम की कि एक ऐसा आइडिया होता है कि हर किसी के लिए बराबर मिलता रहे। इस तरह तो फाशिस्ट हो, कोई नाजी हो, उसको भी फिर फ्रीडम मिल जाएगी मुआशरे में कुछ भी करने की और किसी को भी परसिक्यूट और एक्सटर्मिनेट करने की। तो इन सारे सहाफ़ियों को, इमरान रियाज की आप बात कर लें कि नूर मुकद्दम का सर काट के अलहदा कर दिया ज़ाहिर जाफ़र ने, और ये कह रहा था तुम उधर करने क्या गई। तो इस तरह के लोगों के लिए मेरा दिल नहीं करता कोई खास बात करने का कि इनको फ्रीडम दी जाए।
And
क्योंकि ये खुद फ्रीडम पे यकीन नहीं करते। ये सिर्फ और सिर्फ अल्टीरियर मोटिव्स के लिए खान साहब के हक में एंटी स्टैब्लिशमेंट हो गए हैं, and it's very short lived. बहुत जल्द ये पैराडाइम फिर से रिवर्स हो जाएगा और आप और मैं दोबारा गद्दार बन जाएंगे।
एंड इस वक्त इमरान रियाज खान arshad sharif के भाई बने हुए हैं, उनके बेस्ट फ्रेंड बने हुए हैं। हर सेकंड वो जो कदम लेते हैं वहाँ व्लॉग बन रहा होता है घर का, सब youtube पे जा रहा है। आपने जब नूर, नूर के मर्डर की बात की उस वक्त ये arshad sharif की बीवी को अटैक कर रहे थे इस इशू पे। वो अगर आप ट्वीट निकाल लें, आ, आपको त-, तब आपको मेरा भाई और मेरी भाभी और वो सब आपको रियलाइजेशन नहीं हो रही थी जब आपको youtube क्लिक्स मिल रहे थे उस बात पर। I mean Chaudhry Ghulam Hussain was arrested अभी कल परसों ही, and again we condemn these arrest. इस तरह Journalist को पॉलिटिकल बेसिस पे नहीं अरेस्ट करना चाहिए, लेकिन वो उस तरह की ट्वीट्स कर रहे थे कि, अ, आसिफ जरदारी हॉस्पिटल में, अल्लाह करे पूरे कौम को इन्ना लिल्लाह बोलने का मौका मिले। तो आप लोग ओपनली सेलिब्रेट करते हैं, ओपनली विश अपॉन करते हैं डेथ एक दूसरे की। And again maybe we should still want in general लोगों के लिए फ्रीडम हो, लेकिन कुछ लॉ एंड ऑर्डर भी हो ना। जिस तरह आप खान साहब भी हैं, कॉन्स्टिट्यूशन सबवर्ट कर चुका है यार एक इंसान, कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट बोल चुकी है कि there was an attempt to subvert the constitution, और उसके बाद कुछ भी नहीं होता, कोई, कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, how do you see the DG ISI ISPR conference? Is, is it big और is it just, uh, nothing, nothing too big?
Well, it's actually the announcement that we are not as big as we used to be in the past. और वो <laughs> Nietzsche ने कहा था ना कि dialectics is the, you know, is the tactic of the weaker person. क्योंकि आर्ग्यूमेंट में वही इंसान पड़ता है जिसके पास बहुत ज्यादा ताकत नहीं होती। जो एक दफ्तर के अंदर बॉस होता है या कोई पेट्रियार्क या मोनार्क होता है, उसको आर्ग्यूमेंट से लोगों को कन्विंस करने की कोशिश करनी नहीं पड़ती, वो सिर्फ ऑर्डर देता है, वो काम हो जाता है। तो अब ये पहली दफा मुल्क की तारीख में हमने देखा है कि DG ISI आकर एक डिस्कशन करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये ये जो हमने किया उसकी ये ये रीजंस हैं। तो जब आप आर्ग्यूमेंट्स में पढ़ते हैं, इसका मतलब ये है कि एक बहुत बड़ी पावर आपके हाथ से चली गई है, इसीलिए आपको टीवी पर आकर लोगों को कन्विंस करना पड़ रहा है। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि obviously they were under heaps of pressure जो उन्होंने फील किया, एंड uh, इसीलिए उनको सामने आके ये सारा कुछ एक्सप्लेन करना पड़ा। लॉन्ग मार्च भी उससे अगले दिन स्टार्ट होनी थी, तो एक एक्सटर्नल प्रेशर भी था कि अगर इस्लामाबाद की तरफ ये लोग आते हैं और नारेबाजी जिस तरह जलसों के अंदर हो रही है, खान साहब ने जलसे के अंदर कह दिया कि DG ISI कान खोल के सुन लो ये वो, तो ऑब्वियसली उसका प्रेशर फील किया। और हमेशा से ये होता रहा है कि जो नैरेटिव था वो DG ISPR का या फिर इन इदारों का फॉरमोस्ट था, क्योंकि जो मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन थे उस पर डोमिनेशन थी एस्टेब्लिशमेंट की। पहली मर्तबा ये हो रहा है कि किसी और की डोमिनेशन है मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन के ऊपर, और हमेशा से नैरेटिव वो जीतता है जो ओवर प्रोड्यूस कर सकता है एक वर्जन को ट्रूथ के आजकल की दुनिया के अंदर। Because आजकल की दुनिया में सही होना या गलत होना डिबेट नहीं है, वो सिर्फ ये है कि ओवर प्रोड्यूस कौन कर रहा है ट्रूथ को। तो खान साहब की जो मशीनरी ऑफ कम्युनिकेशन है वो इतनी जाइगेंटिक हो चुकी है कि उनकी जो over production of his own truth है, जो उनकी अपनी हिस्टोरिकल नैरेटिव्स हैं, वो हमेशा जीत जाते हैं बाकी सबसे। तो अब मेरा ख्याल है कि ये इस चीज़ की अनाउंसमेंट और प्रोक्लेमेशन थी।
कि जो नैरेटिव की वॉर थी उसमें जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है वो पीछे रह गई है और जो पीटीआई की ब्रिगेड है वो नंबर वन पर आ चुकी है। इसीलिए उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद आपने देखा कि कोई ख़ास उसकी रिपल्स जो है वो ट्रैवल नहीं की। लोगों की जो मेंटालिटी थी इमरान खान साहब को लेके, इस्टेब्लिशमेंट को लेके, मैंने उसमें बड़ी तब्दीली होते हुए नहीं देखी।
डोंट यू थिंक थोड़ा लॉन्ग मार्च पे फर्क पड़ा है कि मतलब परवेज इलाही, शाह महमूद कुरैशी, शेख रशीद, शेख रशीद की तबीयत ख़राब हो गई, वो प्रेस कॉन वो लॉन्ग मार्च नहीं ज्वाइन कर सके। तो ये जो हमारे खान साहब के अराउंड सारे पॉलिटिशियंस हैं जो सिग्नल्स और इशारों का वेट कर रहे होते हैं, उनको बड़ा क्लियर सिग्नल चला गया कि आप लोगों ने ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, सिंस लॉन्ग मार्च पंजाब में हो रहा है, मेक श्योर के सक्सेसफुल ना हो या at least don't put your resources और पंजाब रिसोर्सेज और P M L Q's resources to make it into a success. And yes, लोग पिक्चर्स पोस्ट कर रहे हैं कि लॉन्ग मार्च में बहुत ज़्यादा लोग हैं, इमरान खान पॉपुलर हैं, हम नहीं डिनाई कर रहे, एटलीस्ट मैं तो नहीं डिनाई कर रहा, लेकिन जो नंबर्स चाहिए रेवोल्यूशन लाने के लिए वो नंबर्स नहीं है। इनफैक्ट वो लोग जितना एक्सपेक्ट कर रहे थे उतने भी नंबर्स नहीं है। खान साहब ने कोई पुराने जलसों की तस्वीरें पोस्ट कर दी हैं। So the press conference did have an effect on the long march, don't you think?
I think it's not about the press conference, क्योंकि जिन जिन सियासतदानों के आपने नाम लिए हैं वो हमेशा उनको रात को एक फ़ोन जाता है और वो सारा नैरेटिव रिवर्स हो जाता है उनका, तो उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस की ज़रूरत नहीं है अपना नैरेटिव चेंज करने के लिए। प्रेस कॉन्फ्रेंस मुझे लगता है कि सिर्फ अवाम को कन्विंस करने के लिए थी कि वो क्लैरिफाई करें कि हमारे खिलाफ जो डेफेमेशन कैंपेन चल रही है सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे, और लोग जो ओवरऑल हमें बुरा भला कह रहे हैं उसको टोन डाउन किया जाए। तो उसका जो वाहिद ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि मैस अपील थी उसकी एक, कि ये जो नैरेटिव इमरान खान साहब फैला रहे हैं कि एक तो बैरूनी साजिश हो गई तो कैटेगोरिकली डिनाई कर दिया उसको आकर कि किसी किस्म की कोई कंस्पिरेसी अमेरिका ने नहीं की, ये कह दिया उन्होंने। फिर arshad sharif के मर्डर को पिच करने की कोशिश की इमरान खान साहब की गवर्नमेंट जो केपी में है उसके ऊपर। तो ये सारा कुछ जो था मैं समझता हूँ कि एक पब्लिक की एक एक्सरसाइज थी कि उनको कन्विंस किया जाए कि जो नैरेटिव अवाम में फैल चुका है इसको रिवर्स कर सकें। अदरवाइज जो पॉलिटिशियंस हैं उनको तो रोकना सिर्फ पर्दे के पीछे से बहुत आसान है, उनको सिर्फ एक सिग्नल भेजना है, आपने एक कॉल करवानी है कि यार आपने इस लॉन्ग मार्च में हिस्सा नहीं बनना, अदरवाइज फिर देख लेंगे आपको। तो वो उसके लिए press conference was not required. I think it was more of an activity of engaging with the masses. और वो आप देख लें कि ट्विटर पे, सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे क्या लोग कन्विंस हुए हैं इस सारी चीज़ों को लेकर, नहीं हुए, मैंने नहीं देखे। इमरान खान साहब के जो सपोर्टर हैं उनका कहीं पर भी कोई माइंड चेंज हुआ है प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, मैंने नहीं देखा। तो इसीलिए जो पहले से एंटी इमरान थे वो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जो क्लिप्स हैं उनको यूज़ कर रहे हैं, उसके चंक्स को यूज़ कर रहे हैं, लेकिन जो इमरान खान साहब के सपोर्टर थे मैं समझता हूँ उनकी सपोर्ट पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा।
मुझे लगता है एक खौफ की फ़िज़ा तो है। अब लोग कहते हैं जी सबसे ज़्यादा फ़ायदा इमरान खान को हुआ, लेकिन नहीं, एस्टैब्लिशमेंट को भी फ़ायदा हुआ है arshad sharif के मर्डर के बाद। एक खौफ की फ़िज़ा तो फैल चुकी है। वो जर्नलिस्ट कम्युनिटी का आपने भी जिक्र किया, मैंने भी लोगों से पूछा है, बातें की हैं। People are genuinely fearful. People are not, uh, saying things as openly as they were maybe even a week ago. और वो फिर आवाम को भी एक सिग्नल चला जाता है। Uh, both of us will probably agree to this कि हमारे जो मुल्क की एलीट है वो तो थोड़ी मॉरली बैंकरप्ट है, और बेचारी जो लोअर और या लोअर मिडिल क्लास या लोअर क्लास हैं उनके फाइनेंशियल रिसोर्सेज इतने हैं नहीं कि वो रेवोल्यूशन रिस्क कर सकें। मास्लो की हायरार्की ऑफ नीड्स जिस तरह की होती है। तो इट्स नॉट लाइक कि जब ज़ियाउल हक ने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को टांग दिया था तो पब्लिक सेंटिमेंट बदल गया था overnight. It's just that the fear was there. So the press conference was a clear signal, and then arshad sharif का मर्डर एक एटलीस्ट परसेप्शन तो जा रहा है ना सबके जहन में। तो वो जो एक फियर का क्लाइमेट है, उस फियर की वजह से भी तो लोग घर पे रहते हैं और नहीं आते किसी लॉन्ग मार्च में।
बिल्कुल एक अमाउंट होगी इस तरह की लोगों की जो कि उसको एज अ डायरेक्ट थ्रेट ले, ले रही है और ये समझ रही है कि डीजी आईएसपीआर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी कहा था ना कि आर्टिकल 245 को के तहत अगर गवर्नमेंट हमें बुलाती है सिचुएशन कंट्रोल करने के लिए तो हम आने को तैयार हैं। बहुत बड़ी बात की थी उन्होंने जो लोग मिस कर गए, और उसका मतलब यही था कि अगर लॉ एंड ऑर्डर ख़राब करते हैं ये लोग इस्लामाबाद आकर, so we are ready to jump in and control the situation, जो कि एक डायरेक्ट कह सकते हैं कि एक वार्निंग भी है जो लोग मार्च के साथ आएंगे या पहुंचेंगे वहां पर। तो ऑब्वियसली इसका इफेक्ट तो है, लेकिन मैं समझता हूँ खान साहब ने दोबारा से जो है वो दरवाज़ा खटखटाना शुरू कर दिया एस्टेब्लिशमेंट का, और पिछले दो तीन दिन में जहाँ जहाँ रुक के, चाहे वो गुजरांवाला हो, कामों की हो, शाहदरा हो, जहाँ जहाँ उनकी रैली रुकी है, उन्होंने वहाँ वहाँ खड़े होके नाम लेके, दो अफसरान के तो नाम भी लिए हैं कि ये इस्लामाबाद आकर बैठ गए हैं और इनको पता नहीं क्या शौक है लोगों को नंगा करके मारने का। साथ साथ डी जी I S I का भी नाम लिया, जनरल बाजवा का नाम कोट अन कोट ले लिया और उन्होंने उन्हें कहा कि आप आपको जवाब देना पड़ेगा इसका। कल उन्होंने ये कहा कि अगर आपने अब एनआरओ दिया इन लोगों को तो कौम आपको छोड़ेगी नहीं। तो मैं समझता हूँ कि खान साहब ने ये रियलाइज़ किया है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस से डेंट पड़ सकता है मेरी अपील के अंदर, मेरी सपोर्ट के अंदर, क्योंकि लोग खौफजदा हैं, तो वो उसको बहुत जल्दी रिवर्स भी कर रहे हैं, क्योंकि पीटीआई की जो जितनी ब्रिगेड है, जितने सपोर्टर्स हैं, वो सारे खान साहब को देखते हैं, जो अल्फाज वो इस्तेमाल करते हैं वो टॉप ट्रेंड बन जाता है, जो चीज़ वो उनको विजन देते हैं अपना, वो उसको अडॉप्ट कर लेते हैं बगैर सोचे समझे, क्योंकि ये मैस हिस्टीरिया ही है सारा। तो इसीलिए खान साहब उसको रिवर्स करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। जहां तक सहाफ़ियों का ताल्लुक है तो ऑब्वियसली जिस तरह से मैंने आगाज़ में कहा कि फियरफुल तो हैं बिल्कुल, क्योंकि उन्होंने देखा है कि ये तो एक इंतहाई इकदाम है जो हो चुका है, ओवरसीज ही हुआ है बेशक, लेकिन अगर एक ऐसा इंसान जो डिसेंट शो कर रहा था एस्टेब्लिशमेंट को लेके और अब एकदम से उसकी लाश यहाँ पर वापस आ गई है, और कल ये भी खबरें चली कि मोहित पीरज़ादा बाहर चले गए हैं, दो तीन सहाफ़ी और बाहर चले गए हैं, लेकिन ऐसा नहीं था, वो तो आधी से ज़्यादा फेक न्यूज़ ही थी उसमें। तो फ़ज़ा तो बिल्कुल खौफ की है, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये रैलियों वाला जो कल्चर है ना, इससे लोग एग्जॉस्ट हो चुके हैं। आपने देखा था कि बार जब अप्रैल में I guess Khan साहब लॉन्ग मार्च के लिए आए थे, बुरी तरह फ्लॉप हुआ था, वो शेलिंग भी हुई थी उन दिनों।
हम्म।
तो लोग खान साहब को अब वोट कर रहे हैं, लेकिन ये लॉन्ग मार्चेस करने के हक में नहीं है। इवन लाहौर के अंदर जो लिबर्टी स्क्वायर के अंदर जो एहतजाज हुआ था, जहाँ से खान साहब ने आगाज़ किया इस मार्च का, वहाँ पे बड़ा नंबर था, लेकिन जब लाहौर छोड़ने के लिए साथ चलना था तो लोग घरों को चले गए। तो इसीलिए ये वाली एक्सरसाइज बड़ी एग्जॉस्टिंग है। और रेवोल्यूशन जो है वो मैं हमेशा कहता हूँ कि वो कोई जेन्युइन क्लेम्स होते हैं जो इंटरनलाइज्ड होते हैं। अवाम इतनी मोटिवेटेड होती है कि वो कुछ भी करने को तैयार होती है, तो इस उनको कन्विंस नहीं करना पड़ता कि आप लोग निकलें और बाहर आएँ, एहतजाज करें। तो इसीलिए खान साहब के ऊपर अब वो दौर आ चुका है कि दो बाई इलेक्शन हुए हैं, आपने देखे हैं कि एक में छः सीटें वो जीते हैं अकेले ही, इसके अलावा एक में पंद्रह सीटें पंजाब से जीते हैं। तो उनके पास बैलेट बॉक्स की पावर है, लेकिन जो मोबिलाइजेशन है कि अवाम को यहाँ से इस्लामाबाद लेके जाना, वो फियर हो या ना हो, वो इतनी नहीं रही पहले की तरह। जलसे वो बड़े कर सकते हैं, लेकिन ये long marches is very exhausting. ज़्यादा मिडिल क्लास की सपोर्ट है और लोग दफ्तरों से, नौकरियों से छुट्टियां लेके छः दिन के लिए इनकलाब के लिए नहीं जा सकते।
हम ईरान में ही देख लें कि अगर कोई सोशल इशू के ऊपर रेवोल्यूशन हो उसके ज़्यादा चांसेस हैं, और इवन फियर की और पावर की हम बात करते हैं, लॉट टाइम्स कोई भी इंसिडेंट ऐसा हो सकता है जो इंस्टिगेट कर सकता है। हमने बी एल एम मूवमेंट देखी जॉर्ज फ्लॉयड के बाद, ईरान में अभी हम देख रहे हैं। So yes, maybe on a social issue something can happen, and maybe Imran Khan's calculation was that Arshad Sharif's murder was that, but it's, it's proving to be otherwise so far. Uh, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करते रहते हैं, हम uh, सवालों पे आ जाते हैं, but before that I think tragedy होगी uh, sadaf naeem की डेथ के बारे में ना डिस्कस करना या एटलीस्ट ना मेंशन करना कि it's very very tragic. But do you have any information कि ट्विटर पे काफ़ी इस तरह की बातें की जा रही हैं कि उनके मियाँ को अंडर ड्यूरेस साइन करवाया था कि ऑटोप्सी नहीं होगी और इन्वेस्टिगेशन नहीं होगी। Legally speaking people think duress is just putting a gun to your head, but it's not. अगर सारे आपके किसी एक पार्टी के लोग, सीनियर लोग बैठे हुए हैं और आप उनके सामने लिख रहे हैं, तो you are under some kind of pressure. But as a journalist yourself, do you have any more information than what we've seen on Twitter?
पहली तो मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर दूं, मैंने कहीं लिखा नहीं है, बोला नहीं है इस बारे में, लेकिन मैंने काम किया sadaf naeem के साथ तकरीबन आठ महीने दस महीने के करीब, क्योंकि मेरा जो करियर का आगाज़ था वो channel 5 से हुआ था जो लाहौर में है, और ज़िया शाहिद साहब उसको हेड करते थे उस टाइम पे। तो बड़ा इन्फेमस अदारा था और सदफ साहिबा को मैंने वहाँ पर बहुत मैल ट्रीट और मिस ट्रीट होते हुए देखा। मतलब मुझे समझ नहीं आती थी कि वो क्यों वहाँ पर काम करती रही हैं। उनको तकरीबन दस से पंद्रह साल हो गए थे एक ही इदारे के अंदर, और वो वो जगह है जहाँ पर मैंने भी छः से आठ महीने काम किया और मुझे चार महीने की सैलरी आज तक नहीं मिली, और बहुत से लोगों को कभी भी नहीं मिली। इतना एक्सप्लॉयटेटिव इदारा था।
दूसरा मसला ये कि वहाँ पर मैं ओपनली बात कर रहा हूँ, ये सब सहाफ़ियों को पता है कि उससे घटिया कोई जगह है ही नहीं वर्कर के राइट्स के लिए, जहाँ पर एक्सप्लॉयटेशन भी होती है, ख़वातीन को अब्यूज़ का शिकार किया जाता है, उनको गालियाँ भी दी जाती हैं और साथ साथ उनको तनख्वाहें भी नहीं मिलती वक्त के ऊपर, ना कोई वर्किंग आवर्स हैं, ना कोई फैसिलिटीज़ हैं। तो sadaf साहिबा क्योंकि दो बच्चे थे इनके और हमने इनको इतनी मेहनत करते हुए देखा है ना, क्योंकि उस टाइम ये शोबिज़ की रिपोर्टर थी और हर वक्त फील्ड में कैमरा लेके निकले हुए हैं, साथ कोई रिसोर्सेज नहीं है। इस बार भी जब ये मार्च में गई हैं, इनकी पीटीआई की बीट थी पिछले एक दो साल से, तो इस बार भी मार्च में जाने के लिए इसको इदारे ने कोई गाड़ी फराहम नहीं की, इसीलिए वो पैदल भागती हुई दिखाई दे रही होंगी आपको। एक वीडियो जो आई है उसके अंदर कि वो उनको जाना पड़ रहा है इस तरह से। तो एक तो इनके साथ जो ट्रीटमेंट था बहुत ही ह्यूमिलिएटिंग था, क्योंकि मैनेजमेंट की तरफ से बड़ा जो है ना वो एक बदतमीज़ी की जाती थी ख़वातीन के साथ वहाँ पे, तो ये उसका भी शिकार बनी। तो पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि गवर्नमेंट के इदारे क्या सोए हुए हैं कि उनके अंडर इस तरह के सहाफ़ती तंजीमें आप कह लें या और लोग कह लें, कोई आवाज़ नहीं उठाते। ये माफियाज हैं journalism के अंदर, जिन्होंने ब्लैकमेलिंग भी की है, जिन्होंने भत्ते भी लिए हैं और लोगों की ज़िंदगियाँ गई हैं। इसी इदारे के अंदर आज से चंद साल पहले एक कैमरा मैन था, I guess पूरे मीडिया को ये बात पता है लाहौर के, जिसकी बहन की शादी थी और वो भीख मांग रहा था कि यार मुझे तीन महीने हो गए हैं तनख्वाह नहीं दी, दे दो। उसको एचआर ने मना किया, उसने चौथे फ्लोर से वहीं खड़े होकर छलांग मारी और सुसाइड कर लिया था। तो बहुत से ऐसे वाकयात हैं, मैं नाम लेना शुरू होऊंगा तो वो ख़त्म नहीं हो सकते, ठीक है। जो जो कुछ इन लोगों ने किया है वो ऐसी दास्तानें हैं कि मीडिया में बैठ के आपको कोई क्यों नहीं बताता, क्योंकि लोगों की नौकरी चली जाएगी। बट I don't care, क्योंकि यही बात है ना कि अगर आपने अपने प्रिविलेज के लिए ज़ुबान बंद रखनी है तो आप भी फिर क्रोनी हैं उनके। तो ये बात है कि sadaf साहिबा का ट्रीटमेंट बहुत बुरा था, पहली बात। दूसरी बात यह है कि जिस तरह से वो वाकया सारा पेश आया, उस पर दो अकाउंट्स भी हैं कि गार्ड ने धक्का दिया, एक ये था कि वो स्लिप होकर गिरी और कंटेनर गुजर गया ऊपर से। तो उसमें यह है कि इस तरह के प्रेशर के एनवायरनमेंट में आप देखें ना, खुदा ना खास्ता मेरा आपका किसी के भी घर में ऐसा वाकया हो और आधे घंटे बाद एक बड़े बड़े सहाफ़ी और पॉलिटिशियन कमरे में आ जाएं और वो कहें कि जल्दी लिखो यहाँ पे कि तुम्हें कोई एतराज़ नहीं है, कानूनी कार्रवाई नहीं करोगे। उस टाइम ट्रॉमा ही ख़त्म नहीं हो रहा होता और ये फ़ौरन वहाँ पर पहुँचे हैं। और मुझे दो चार लोगों के नाम भी पता हैं जो उस मीटिंग में बैठे हुए थे, Journalist थे, उन्होंने इंटरवीन करके पीटीआई के हक में वहाँ पर ये अग्रीमेंट करवाया। तो मैं समझता हूँ बहुत गलत किया है कि फ़ौरन ये लोग भाग के कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए वहाँ पर पहुँच गए। पहले आप जाके सोगवारान से बात तो करें, आप उनसे ये तो पूछें कि भाई तुम्हारा कोई माइंडसेट है इस तरह का कि कोई कार्रवाई इस पे होनी चाहिए, इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए।
लेकिन ये वहाँ अपने आप को क्लीन चिट देने के लिए पहुंच गए थे। तो बड़ा अफसोसनाक है ये। और ये ओवरऑल Pakistan का जो पुलिस कल्चर है ना, ये उसकी मैनिफेस्टेशन है। शाहजेब कत्ल केस में क्या हुआ आपने देखा है अभी कि वो जिसने ओपनली जाके गोलियां मार दी वो अब बाहर फिर रहा है, ठीक है। तो ये यहाँ पर यही होता है कि प्रेशराइज करना बिल्कुल मुश्किल नहीं है। हालांकि शाहजेब की फैमिली बड़ी प्रिविलेज थी, बड़े ख़ानदान से था, वो अमीर आदमी था, फिर भी तो ये वो तो फिर sadaf बेचारी के दो बच्चे थे उसके, और जो उसके घर के हालात थे हमने देखा हुआ है जिस तरह के कंडीशन में वो गुजारा कर रही थी। इसीलिए ऐसे इदारे में इतने साल काम करना पड़ा जहाँ पर इंसान एक दिन ना गुजारे। तो ये उसकी मजबूरी अक्कासी करती है जो बात थी सारी।
I think I mean again ये तो बेसिक इंसानियत के ऊपर बात आ जाती है एंड पॉलिटिकल एजेंडा के लिए लोग मर्डर पे जंप कर, करेंगे, लेकिन मैन स्लॉटर भी एक चीज़ होती है ना लॉ में, क्रिमिनल नेग्लिजेंस भी एक चीज़ होती है। एंड I think आप कोई पीटीआई पे उंगलियां उठाने की ज़रूरत नहीं है। इसी वजह से खान साहब खुद भी एक दफ़ा गिर गए थे। हो जाती हैं इस तरह की चीज़ें कि गार्ड्स गलत चीज़ें करते हैं, नेग्लिजेंस होती है, मसले मसाइल होते हैं, चीज़ें परफेक्ट नहीं होती, but that negligence itself which leads to manslaughter if not murder, वो किसी ना किसी की तो आप जिम्मेदारी रखें ताकि फ्यूचर में इस तरह की चीज़ें ना हो। The fact that you just let it go all together, ना इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी ना ऑर्गेनाइजेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो फिर पीपल फील एम्बोल्डन कि हाँ इस तरह की चीज़ें करते रहो, कोई टेंशन नहीं, धक्के वक्के देते रहो, अरेंजमेंट सही ना करो, भले कोई मर भी गया तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
ऑब्वियसली ख़वातीन के लिए रिपोर्टिंग फील्ड में करना बहुत मुश्किल काम है। पहले दो चार मरतबा geo की रिपोर्टर्स के ऊपर भी लोगों ने पत्थर और बोतलें फेंकी थी, ठीक है, ये भी हम देख चुके हैं। इसके अलावा हरासमेंट इश्यूज होते हैं जब वो बाहर जाती हैं। मैंने आज से एक एक आध हफ्ते पहले की बात है, मेरी एक कॉलीग बात कर रही थी कि उसको बड़ा शौक था कि बाहर जाके फील्ड पे रिपोर्ट करे, लेकिन जैसे ही मैनेजमेंट को कहा मुझे भेजें, उन्होंने कहा आपको पता है बाहर माहौल किस तरह का है, हम सिक्योरिटी नहीं दे सकते जब लोग आके तंग करते हैं। और पीटीआई के जलसों के अंदर हो, किसी और पार्टी हो, पीएमएलएन हो, कोई भी हो, जलसों के अंदर इंतजामात बड़े सब स्टैंडर्ड होते हैं, ना सिक्योरिटी होती है ना ऑर्डर होता है, और बहुत से हरासमेंट के इश्यूज भी सामने आ चुके हैं। और इसके अलावा मुल्तान का जलसा आपको याद होगा स्टेडियम का, जहाँ पे पाँच छः लोग मर गए थे, पीटीआई का जलसा था, कुछ से आज से दो साल दो तीन साल पहले की बात है। तो इसीलिए वहाँ पे इंतजामात अच्छे नहीं होते ख़वातीन के जाने के लिए। और हमेशा से हमने यही देखा है कि जहाँ पर इतने ज़्यादा मर्द इकट्ठे हो जाएं Pakistan जैसे मुल्क के अंदर, तो वहाँ वैसे ही एक इनसिक्योरिटी प्रिवेल कर जाती है कि अब होगा क्या यहाँ पे। तो sadaf साहिबा के बारे में भी यही है कि अगर इस चीज़ को इंश्योर नहीं किया गया कि ख़वातीन सहाफ़ी आएँ और इस तरह से, खैर खान साहब का बयान तो आपने देखा ही होगा गरीदा फारूकी के बारे में कहा कि मर्दों के अंदर घुसोगी तो ऐसा तो होगा, ठीक है। तो जब लीडरशिप की तरफ से ऐसी बातें आ रही हों तो तब माइंडसेट भी इस तरह का बन जाता है वैसे तो। और एक एक और Journalist है जो sadaf का कॉलीग ही था, उसका जो वर्जन है वो ये है कि मैंने वहाँ पर वीडियो बनाई जब गार्ड्स ने धक्का दिया तो इन्होंने आके मारा है मुझे और वीडियो डिलीट करवा दी और लोगों को भी तशद्दुद कर रहे थे। तो ऑब्वियसली इसको प्रोब करना चाहिए था इसके अंदर, लेकिन अब बात यह है कि राना सनाउल्लाह साहब बैठे हुए हैं, और वो हर चीज़ को पोलिटिसाइज वो भी कर देते हैं, वो भी अपने फ़ायदे के लिए कोई पॉइंट ढूंढ रहे होते हैं इनका निकल आए, तो इसीलिए लोग उन पर भी ट्रस्ट नहीं करते गवर्नमेंट पे जब वो कोई ऐसी इंक्वायरी करवाने लगते हैं। तो ओवरऑल बड़ा अनफॉर्चुनेट है, बड़ी अजीब बात है कि एम क्यू एम की तरह की पार्टी जो कि जलसे किया करती थी कराची में, आपको याद होगा कितना ऑर्डर होता था जलसों के अंदर, मतलब क्यूज बनी हुई हैं, सब ज़मीन पे बैठे हुए हैं और इतना डिस्टेंस है, और वो जो है वो मार्किंग हुई हुई है कि यहाँ पर ख़वातीन बैठ रही हैं, यहाँ मर्द बैठ रहे हैं। तो बड़ी एक ऑर्गेनाइज्ड पॉलिटिकल एक्टिविटी लगती थी उस टाइम पे, लेकिन और किसी सियासी पार्टी के जलसों में हम ये नहीं देखते होता हुआ, बिल्कुल केओस होता है।
वो एम क्यू एम की इसलिए ऑर्गेनाइज होती थी ना कि अगर ना हो तो फिर आ, <laughs> तो फिर तो फिर फिर रात में एक और भी ऑर्गेनाइजेशन है जो फिर would have taken care of that, तो वो एक फियर यहाँ
<laughs> के बाद हम उस ऑर्गेनाइजेशन चला लेते थे वो भी।
हाँ, मैंने तो यहाँ तक ये भी सुना है कि सबके एन आई सी रख लिए जाते थे कि अगर आप जलसे में नहीं आएंगे, रात को बैठ के भाई की बातें नहीं सुनेंगे तो आपके एन आई सी भी जब्त कर लिए जाएंगे। आ, आपने बात की कि राना सनाउल्लाह पे भी ट्रस्ट नहीं है। वे I just want your opinion on this, because मैं भी अभी इस बारे में बहुत सोचता रहता हूँ कि लोग बोलते हैं कि भाई आप पर्टिकुलरली पी टी आई को क्यों क्रिटिसाइज़ करते हैं। आपने शाहरुख जतोई के एक्विटल का जिक्र किया, ऐसी चीज़ें पूरे मुल्क पूरे मुल्क के हर इदारों से उम्मीद उठा देते हैं। एंड सुप्रीम कोर्ट की एक बहुत ही चेकर्ड हिस्ट्री रही है, the idea के जस्टिस का सिंबल Pakistan में Supreme Court of Pakistan is very questionable, और the judiciary और the court system in general, but at the end of the day democracy हो, पार्लियामेंट हो, सुप्रीम कोर्ट हो, जो भी आपके इदारे हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ Pakistan हो, जितने भी मौत रिडन हैं, जितने भी बर्बाद हैं, you need to work towards institutional building of these institution so that they evolve into something better and they all keep a check on each other, and उस तरह ही institutions बनते हैं rather than believing, believing in a messiah that will change everything. So do you believe, do you, do you think, because again I, I'm also not convinced on either way on, on where I stand on this, but do you think that the fact that Imran Khan is the most dangerous for this system, and I don't mean the status quo, which should absolutely be destroyed, but the institutions, the nation, whatever uh, the ideas are of uh, which things that need to be valuable in a country, Imran Khan उनको बर्बाद करना चाहता है या अपने अंडर लाना चाहता है, which is why he's a lot more dangerous, whereas other parties also try and bend them, but more or less वो कुछ ना कुछ एक दूसरे पे चेक रखते हैं, whereas Imran Khan has the potential to be an unchecked dictator.
Well, कह सकते हैं इस चीज़ को, क्योंकि देखें ना, हमें ट्वेंटी सेंचुरी की सारी तारीख यही बताती है कि जो ग्रेट मैन पॉलिटिक्स होती है इसका रिजल्ट हमेशा डिजास्ट्रस निकलता है, ठीक है, क्योंकि ये क्राउड मैनूवरिंग होती है इतनी ज़्यादा इसके अंदर। और अगर आप फाशिज्म की डेफिनेशन भी पढ़ लें तो उसमें यही था कि एक ग्रेटनेस की मिथ क्रिएट करनी है जिसमें एक ग्रेट नेशन होगी और उसकी एक स्पिरिचुअल डेस्टिनी है और उसको हमने पूरा करना है। So it's a movement in history जो कि अपनी हिस्ट्री भी रीराइट करती है। जिस तरह हिंदुस्तान के अंदर भी एक हिस्ट्री रीराइट करने की कोशिश की जा रही है, इसी तरह Pakistan के अंदर भी इमरान खान साहब का हिस्टोरिकल नैरेटिव भी अपना मुकम्मल है इसके अलावा फ्यूचर का विजन भी उनका रिवाइवलिस्ट है, क्योंकि जब भी कोई पॉपुलिस्ट लीडर आता है तो वो हमेशा ये कहता है कि पास्ट में कुछ ग्लोरियस था जिसको वापस लेकर आना है। एक नॉर्मल इंसान आपकी मेरी तरह का, वो एक विजन देता है फ्यूचर का और कहता है कि पहले माजी बुरा था, अब हमने मुस्तकबिल को अच्छा करना है। लेकिन पॉपुलिस्ट कहता है कि माजी अच्छा था और हमने मुस्तकबिल में उस माजी को री इनकारनेट करना है। ये बहुत बड़ा फ़र्क है जो लोग मिस कर जाते हैं। अब शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी या ये सारे लोग, इनका फ्यूचर का जो विजन है वो रिवाइवलिज्म, इनमें कैपेसिटी नहीं है कि ये एक मैस प्रोपेगेंडा क्रिएट करें, ये इनकी वीकनेस है। इमरान खान का phenomena is the direct result of the inability of the Bhutto family and the Nawaz Sharif family as well, क्योंकि इन दोनों ने एक ऐसा वैक्यूम क्रिएट किया है कि वो परफेक्ट ब्रीडिंग ग्राउंड था पॉपुलिज्म और फाशिज्म का। क्योंकि जिस तरह मैंने लास्ट सेटिंग में भी बात की थी कि हमेशा से वहां से इमर्ज करता है जहां पर इंस्टीट्यूशनल डिबिलिटी होती है, वो काम नहीं कर रहे होते इंस्टीट्यूशन, पहली बात। दूसरी बात, मैस पॉवर्टी फैलना शुरू हो जाती है और होपलेसनेस होती है। तो इस तरह आके एक नेशन को प्राइड की फीलिंग देना आपको सिक्योर कर देता है। मैं किताब रेकमेंड कर देता हूँ, गुस्टाव ली बॉन एक मेडिकल प्रैक्टिशनर था और साथ साइकोलॉजिस्ट भी था, तो उसने किताब लिखी थी द क्राउड. तो उसमें क्राउड क्राउड साइकोलॉजी को बड़ी डिटेल में उसने डिस्कस किया है। और आप अगर वो पढ़ें तो आपको लगता है कि इस वक्त Pakistan का केस वो बन चुका है कि इंडिविजुअल्स जो हैं वो अपना माइंड रेंट कर देते हैं ऐसे लीडरान को और ऐसी मूवमेंट्स को जो उनको इस तरह का विजन देती है जो कलेक्टिव हिस्टीरिया होता है। और लीबॉन ये कहता है कि ये लोग अ, असल में हिप्नोटाइज हो जाते हैं, मतलब मैस हिप्नोटाइजेशन है कि आप कोई भी फैक्चुअल आर्ग्यूमेंट करके देख लें, सर खपा लें अपना, किसी बात पे कायल होने को तैयार ही नहीं होंगे, क्योंकि रिस्पेक्ट एविडेंस की जब ख़त्म हो जाती है then no amount of evidence is enough कि किसी को कुछ साबित कर दें, किसी तरफ ले आएं। तो इसीलिए मुझे हमेशा सबसे बड़ा थ्रेट उस लीडर से महसूस होगा जो अनेबल और करप्ट नहीं बल्कि उसके साथ साथ एक मैस हिस्टीरिया क्रिएट करने की पोटेंशियल रखता है। अगर आप जर्मनी का केस देख लें तो 1933 में ये इलेक्शन जीतते हैं, उससे पहले वीमार रिपब्लिक थी। तो अब अगर उस दौर में मैं और आप होते तो वीमार रिपब्लिक थी करप्ट, फाइनेंशियली भी करप्ट थी और उनसे मैनेज नहीं हो रही थी इकोनॉमी, और इतना डिजास्ट्रस रिजल्ट आया कि 10 बिलियन मार्क्स का नोट भी जर्मन सिटीज में आ गया था। 10 अरब रुपए का नोट, डबल रोटी के लिए गाड़ियां भर के पैसे जा रहे हैं, ये हशर था उस टाइम पे। तो अब अगर उस टाइम आपको और मुझे ऑप्शन मिलती कि आप वीमार रिपब्लिक को सपोर्ट करते हैं या नाजीज को, नेशनल सोशलिस्ट मूवमेंट को सपोर्ट करते हैं, तो आप किसको करते? द फाइनेंशियली करप्ट और the party that has the ability to destroy the entire Europe और द कंट्री, जो कि वो उस टाइम था, कुछ बेहतरी की उम्मीद तो होती ना कम अज कम। तो फासिस्ट हमेशा वहां से इमर्ज करता है जहां पर इनएबिलिटी हो और करप्शन भी हो साथ साथ, और वो उस पर ऑटोनॉमी ले जाता है। तो ये भी यही इसी तरह की मूवमेंट है।
क्योंकि इसमें डेमोक्रेसी की कोई रिस्पेक्ट नहीं होती, इंस्टीट्यूशंस को रिकग्नाइज ये लोग नहीं करते, ना ये कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म पे यकीन करते हैं। आरिफ अलवी साहब ने 45 जो है वो ऑर्डिनेंस पास किए थे, जो कि रिकॉर्ड है Pakistan की हिस्ट्री में। इस तरह पार्लियामेंट को किसी ने आकर जो है ना वो बाईपास नहीं किया जिस तरह इनके दौर में हुआ। और साथ साथ बड़े ऐसे बयानात हैं, जितनी बात इस पे की जाए वो कम है, लेकिन भुट्टो साहब वाली कुछ कैपेसिटीज़ मुझे लगती हैं। और इमरान खान साहब की स्पेशलिटी ये है कि इन्होंने, ये पहले ऐसे लीडर हैं जिन्होंने पाकिस्तानियत को रीडिफाइन किया है इस्टेब्लिशमेंट के अलावा।
हम्म।
हमेशा से फोर्टी के बाद से पाकिस्तानियत की डेफिनेशन इस्टेब्लिशमेंट ने दी है कि सिंधी, पंजाबी, पश्तून, बलोच, गिलगिती, कश्मीरी कुछ नहीं होता, एक होमोजेनस आइडेंटिटी क्रिएट करो ताकि जो लोकल कल्चर्स हैं, जो इस तरह ट्रेडिशंस हैं सारी, वो अंडरमाइन हो जाएं और एक पाकिस्तानियत की सुपरफिशियलिटी ऊपर आ जाए। तो खान साहब ने आकर वो जो जिस तरह से यूनिफाई किया है ना, आप ये देख लीजिए कि लोअर क्लास हो, कच्ची आबादी हो, डीएचए हो, हर जगह से इमरान खान का जुलूस निकल रहा है। It's a it's a very mind boggling phenomena. कभी ऐसा नहीं हुआ शायद पहले, भुट्टो साहब के दौर में शायद हुआ हो, लेकिन जिस तरह हैना अरंत ने भी कहा था कि ये temporary alliance of the elite and the lower classes होती है हमेशा अथॉरिटेरियन रेजिम्स, क्योंकि शुरू में ये दोनों को यूनिफाई कर देती है। तो ये हमेशा पॉपुलिस्टिक मूवमेंट्स जो होती हैं वो यूनिफिकेशन फोर्स तो होती हैं, लेकिन इनका विजन जो है वो ये होता है कि हम एक आइडियल वर्ल्ड में रहते हैं, हमने उसको रियल में कन्वर्ट करना है। और नाजीज का भी यही था, सबका ये था। तो आप और मैं जितना भी सर खपाएं कि इमरान खान जो बातें कर रहे हैं वो आइडियलिस्टिक हैं, वो उसमें कोई क्लैरिटी नहीं है, वो फैक्चुअल नहीं है और वो अवाम को डिलूजन की तरफ लेके जा रही हैं, लेकिन इनके ऑब्जेक्टिव्स ही यही होते हैं कि हमने great nation in the history बनानी है। वही आपको स्पीचेस याद होंगी कि लड़ोगे मरोगे, Pakistan को अजीम कौम बनाएंगे, दुनिया का लोहा बनाएंगे। तो ये भी किसी हद तक उस तरह ही है। और हमेशा इस तरह के जो लीडरान होते हैं वो सेंसरशिप से बहुत ज़्यादा फ्रेंडली होते हैं, क्योंकि वो नफरत करते हैं तमाम अपोजिशन से। पीपल्स पार्टी का दौर हो, नून लीग का दौर हो, उन्होंने भी सहाफ़ियों के साथ जो किया वो वाज़ेह है, लेकिन अनप्रेसिडेंटेड इवेंट्स जो इनके दौर में हुए वो शायद बहुत ही कम हो। तो कोई मुझे ये कहे कि मॉरल फाइनेंशियल करप्शन को भी उतना ही कंडेम करो जितना तुम फाशिज्म को करते हो, तो मैं तो कहूँगा नहीं, मैं नहीं कर सकता। बिकॉज बहुत से लोग आप पे भी इल्ज़ाम लगाते होंगे, मुझ पे भी लगाते हैं कि आप बाइस्ड हैं, कोट अनकोट। तो मैं तो कहता हूँ जी बाइस्ड हूँ, बिल्कुल हूँ, हज़ार दफ़ा कहने को तैयार हूँ। Biased in the favour of democracy, biased against fascism.
बट आप जो कह रहे हैं हम इतना सर खपाते हैं, आई डू फील कि पिछले तीन चार पाँच साल में जो लोग मुझे गालियां देते थे अब वो खुद देसी Imran Khan for what he is. वो जो एक बहुत ही मशहूर कहावत है that you can fool all of the people some of the time, you can fool some of the people all of the time, but you can't fool all of the people all of the time. So people are finally coming to their senses, even though अ, ये जो सोलह सत्रह अठारह साल के बच्चे हैं ये सोशल मीडिया डोमिनेट करते हैं और नए नए तेरह चौदह साल के बच्चे आते रहते हैं आते रहते हैं, तो ऐसा लगता है कि सोशल मीडिया पे सिर्फ ये लोग डोमिनेट कर रहे हैं, बट लोगों की अकल ठिकाने आना शुरू हो गई है। और आप जो कह रहे हैं खान साहब पहले इंसान है apart from the establishment, apart तो नहीं है, ये तो सिनोनिम्स हैं। अ, अब तो किसी को कोई क्वेश्चन नहीं रहना चाहिए। अब तो DG ISI ने खुद आकर as close of an acknowledgement as you will get कि इमरान खान हमारा प्रोजेक्ट था, हमने बनाया था, जनरल शुजा पाशा, पाशा उससे भी पहले अगर हम हमीद गुल पे भी चले जाएं, so it's not a part from the establishment, it is a part of the establishment. Even right now जब anti establishment, anti establishment कहते हैं, it's anti, uh, segment of the establishment, not the entire establishment. Khan साहब पे हमने पिछली भी पूरी पॉडकास्ट की थी, लोग बोलेंगे कि आप लोग सिर्फ खान साहब डिस्कस करते हैं, हम लोगों के सवालों पे आ जाते हैं क्योंकि इस दफ़ा बहुत ज़्यादा है। जी जी, go for.
Apart from the establishment, उसमें मैंने ये कहा कि जो रियासत मदीना या फिर जो पाकिस्तानियत की डेफिनेशन इमरान खान साहब ने दी है, वो उनको एस्टेब्लिशमेंट ने नहीं कहा कि मदीना की रियासत क्रिएट करनी है, वो उनका पर्सनल विजन था। Obviously he came in power of the establishment, उस पर तो कोई डिबेट ही नहीं है। लेकिन जो विजन वो देते हैं अवाम को कि सूफीज्म को डेमोक्रेसी को मिक्स करना है, इसके अलावा जो वेलफेयर स्टेट क्रिएट करनी है सेवन सेंचुरी वाली, वो सारे का सारा एजेंडा और पाकिस्तानियत को रीडिफाइन करने का जो प्रोजेक्ट है वो इमरान खान सेंट्रिक भी है। सिंगल नेशनल करिकुलम लाने के लिए जनरल बाजवा ने इमरान खान साहब को परसुएड नहीं किया। तो खान साहब के जो आइडियोलॉजिकल प्रोजेक्ट हैं वो सिर्फ खान साहब के हैं, जो पॉलिटिकल प्रोजेक्ट है वो एस्टेब्लिशमेंट ने लॉन्च किया। There is a difference.
No, I think even ideologically, if you look at it historically from where Imran Khan started and what he was saying and then what he was fed, uh, आपने भी पढ़ी हुई हुसैन हक्कानी की between the mosque and the military, ये सारे जो नैरेटिव्स खान साहब के हैं, इस सारे नैरेटिव्स की पहले छह फ्लोर एस्टेब्लिशमेंट ने ही बनाई है और एस्टेब्लिशमेंट ने ही उनको दी है। सातवां फ्लोर शायद खान साहब ने बना दिया हो।
नहीं नहीं, when it did not work for him, जब वो ह्यूमैनिटेरियन कॉज के लिए बात करते थे तो उनको एक सीट ही मिलती थी सिर्फ। तो वही बात है कि जब उन्होंने देख लिया इक्कीस साल जद्दोजहद करके कुछ नहीं बना, तो फिर उन्होंने ये वाला विजन क्रिएट किया जो पॉपुलिस्ट विजन था, हाथ में तस्बीह भी आ गई, नंगे पाँव मदीना में उतरना शुरू हो गए, वो सारा कुछ हो गया। तो जब वो काम नहीं कर रहा था तब he had to compromise I guess, because अगर उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट के नैरेटिव को कार्बन कॉपी बनानी थी उसकी तो पहले साल बना लेते वो, लेकिन जब काम नहीं किया तो फिर शायद उन्होंने स्विच किया इस चीज़ को। लेकिन जो सारे जो विजन है उनका, ये जो वेलफेयर स्टेट का विजन है, या फिर वो जो ये बात करते हैं कि फाशी कैसे फैलती है, या फिर ख़वातीन की मूवमेंट्स को जो है वो टोन डाउन करना, उसके खिलाफ बात करना, जो उनकी इंटरनलाइज मिसोजिनी है सारी, वो उनके अपने आइडियाज़ हैं जो उनके मुंह से निकलते हैं, मैं ये समझता हूँ।
इससे पहले कि हमें पटवारी पटवारी सब बोलना शुरू कर दें, जस्ट बिकॉज हम दोनों की राय ये है, इसका मतलब ये नहीं है कि हमें ये नहीं लगता कि करंट रिजीम भी सिलेक्टेड नहीं है, करंट रिजीम भी हाइब्रिड नहीं है। But again I probably put a lot of blame for that on 2018 for creating this model. Um, ask him about his personal transformation. He once mentioned the first book he bought was Zaid Hamid का Pakistan. शर्म करो muzammil, ऐसे हालात थे तुम्हारे। <laughs> फिर तुम कहते हो यूथ में उम्मीद नहीं है, क्यों नहीं होगी? अगर आप ज़ैद हामिद के Pakistan से Nietzsche तक पहुंच गए तो औरों में भी उम्मीद रखें। What made him what he is today, as in the broad mindedness and thought process? क्या सफर है आपका ज़ैद हामिद के Pakistan से muzammil shah के Pakistan तक?
<laughs> हाँ, वो तो वो किताब मुझे याद है जब खरीदी थी पहली, तो उसका पहला सफ़ा गूज़बम्प्स आ रहे थे पढ़ के कि रेडियो Pakistan से आवाज़ आई, Pakistan बन चुका है और ये है रेडियो Pakistan. तो मैंने कहा क्या बात है यार, ज़बरदस्त।
वाह वाह।
तो वो जो जिंगोइस्टिक
तो, तो फिर आपने सोचा कि हम ग़ज़वा हिंद करेंगे, शाम तक दिल्ली में हमारा Pakistan का झंडा लटकाएगा। muzammil shah, आप जो यूथ हैं, आपने Pakistan का झंडा दिल्ली तक लेके जाना है और पूरा एक ग़ज़वा हिंद करेंगे हम लोग।
बिल्कुल <laughs> आपने नॉस्टैल्जिक कर दिया मुझे थोड़ा सा। तो खैर
<laughs> आंसू, आंसू आ रहे हैं, मुझे नजर आ रहे हैं। <laughs>
रास्ता बदल बदल के आ रहे हैं। तो <laughs> बात यह है कि <laughs> बात यह है कि सबसे बड़ी चीज़ ये होती है कि एक आपके अंदर एक अगर क्रिटिकल फैकल्टी मौजूद है, दिमाग में सोचने की कुव्वत मौजूद है, तो सिर्फ आप एक एविडेंस की दूरी पर हैं अपने आप को एक इस तरह की डिलूजन से निकाल के रैशनल इंसान बनाने की दूरी तक। क्योंकि एक तो ये होता ना कि नॉलेज अवेलेबल ही ना हो, जिस तरह पुराने दौर में था, जिस तरह गौरीज ने बाहर से आके लाइब्रेरीज जला दी थी, यहाँ पे नालंदा यूनिवर्सिटी जला दी थी, और इसके अलावा इराक के अंदर कुछ लाइब्रेरीज जल गई थी। तो पुराने दौर में ये था कि अगर नॉलेज को जला दिया, ख़त्म कर दिया, तो आपकी एक्सेस ख़त्म हो गई, आप काफ़ी सेंचुरीज पीछे चले गए, क्योंकि अवेलेबिलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन नहीं है। आजकल के दौर में ये है कि समझ नहीं आ रही कौन सी इन्फॉर्मेशन ठीक है कौन सी गलत है, क्योंकि इन्फॉर्मेशन की इतनी कार्बन कॉपीज बन चुकी हैं कि उसको स्पॉट करना बड़ा मुश्किल है। जिस तरह से वो मैं जीन बॉड्रियार्ड की किताब का रेफरेंस भी देता हूँ, सिमुलैक्रा एंड सिमुलेशन, तो वो सिमुलेशन क्रिएट हो गई है ना रियलिटी की बहुत ज़्यादा। तो मेरे लिए भी यही था कि उस दौर के अंदर अवेलेबिलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन नहीं थी। जब वो आना शुरू हुई और जब मैंने अपने बिलीफ्स को चेक करना शुरू किया कि आया ये रैशनली स्टैंड भी करते हैं या नहीं करते, तो मुझे बड़ी ह्यूमिलिएशन हुई। दो चार लोगों से आर्ग्यूमेंट किया, उन्होंने दो मिनट में साइलेंस कर दिया कि यार ये क्या बातें कर रहे हो, ये फ्री मेसनरी इल्यूमिनाटी ये क्या होती है, ये जूइश कंस्पिरेसी क्या है भाई, किस तरफ चल पड़े हो तुम। तो मुझे वो सब्सटांशिएट नहीं करना आया और मुझे बुरा महसूस हुआ, क्योंकि हमेशा से मुझे ये था कि मेरा जो भी बिलीफ हो वो बैक्ड बाय एविडेंस हो कम अज़ कम। तो अगर मैं पॉलिटिकली इतना डिलूजनल भी था जिस तरह से वो लोग जो हैं ज़ैद हामिद की तरह के या और लोग, तो उसमें भी यही था कि I always try to rationalize whatever I am saying.
तो क्योंकि वो इनहेरेंट होती है, मैं यही समझता हूँ और बड़ा पैसिमिस्ट हूँ इस चीज़ को मैं लेके कि बहुत कम लोग होते हैं जिनके अंदर कॉम्प्रिहेंसिबिलिटी नहीं होती, फिर भी वो इस तरफ आ जाते हैं, थोड़ा एनलाइटेंड हो जाते हैं। अदरवाइज मैं समझता हूँ कॉम्प्रिहेंसिबिलिटी किसी हद तक जो है वो इनहेरेंट होती है इंसान के अंदर, वो बायोलॉजिकल भी हो सकती है। और if it's not in your in your psychology कि आपको कुछ चीज़ें समझ नहीं आनी तो कुछ भी कर लें वो नहीं आ सकती। बहुत से लोग पीएचडी डॉक्टर्स होते हैं और उसके बावजूद ऐसी ऐसी बातें करते हैं कि हैरानगी होती है कि यार इन लोगों को कुछ समझ क्यों नहीं आ रहा, इन्होंने तो पीएचडी की हुई है और बड़ा कुछ किया हुआ है। तो इंस्टीट्यूशनल एजुकेशन कुछ सिखाती नहीं है। Pakistan में एक पंजाबी बच्चा जो मैं था, ऊपर से सुन्नी बच्चा, डबल प्रिविलेज, ठीक है, और ऊपर से अपर पंजाब में रहने वाला, जिसका नेशनलिज्म की पाकिस्तानियत की सेंस ही और है इन कंपैरिजन टू अ बलोच और अ पश्तून और अ गिलगिती, तो फिर या फिर उर्दू स्पीकिंग जो हो या सिंधी हो, तो वो बिल्कुल मुख्तलिफ सेंस के साथ बड़ा होता है और प्रिविलेज बिल्कुल मुख्तलिफ तरह से आपको दुनिया को दिखा रहा होता है कि यार ये मेरी जो वर्ल्ड है इसमें ये चीज़ ऐसे ऐसे नहीं है। तो ऑब्वियसली उसको रूट आउट करना बहुत मुश्किल था। मिसोजिनिस्ट भी हम डीपली थे उस टाइम पे खैर से, क्योंकि समझ आती नहीं थी कि यार ये सोशल मूवमेंट्स वगैरह क्या होती हैं, या फिर एक चीज़ को हमने नॉर्मलाइज किया हुआ था कि औरत ने बाहर नहीं जाना, या फिर उसने ये काम नहीं करना, ये मर्द कर सकता है। जेंडर रोल भी हमारी रियलिटी का हिस्सा थे। तो आहिस्ता आहिस्ता वही Nietzsche ने कहा था ना कि जब तक अपने आप आपको एक फ्लेम में बंद नहीं करोगे तो तब तक जो है ना वो एक नई सेल्फ नहीं बन सकती। तो अपनी पुरानी सेल्फ को आग से जला दिया और उसी से नई सेल्फ बनाई फिर। और बड़ा पेनफुल प्रोसेस होता है वो, क्योंकि आपकी हर वो चीज़ जिस पे आपने स्टैंड किया होता है वो चेंज होती जाती है, आपकी डेफिनेशन ही तब्दील हो जाती है। तो ये बड़ा पेनफुल प्रोसेस था। इन शॉर्ट, बहुत से दोस्तों ने अबेंडन कर दिया, बहुत से लोगों ने अब्यूज़ किया, गालियाँ दी, ऑस्ट्रसाइज कर दिया, बात करना छोड़ दी, और लोगों ने कहा ये ख़राब हो गया है, भटक गया है, इसको शर्म नहीं आती, एंटी स्टेट बातें करता है। आज वही लोग कह रहे हैं खान साहब को जिन्होंने निकाला, अब हमें समझ आई है वो कौन थे। तो ये है कि आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को कभी भी प्रिविलेज को जो इंजॉय करने की कोशिश नहीं की, उससे पीछे हटने की कोशिश की है, न्यूट्रल स्टैंड पॉइंट से सोचने की कोशिश की है। और इसमें बड़ा पेनफुल जर्नी इसको कह सकते हैं, क्योंकि आपकी रियलिटी हिल जाती है एकदम से और उसको रिकंस्ट्रक्ट करना इज़ वेरी वेरी डिफिकल्ट।
ये तो हमें हमारा इस, इस पॉडकास्ट का कुन फाया कुन मोमेंट मिल गया। ये वाले जो आपका लास्ट स्टेटमेंट थी ना, इस पे हम सैड म्यूजिक चलाकर <laughs> इसकी क्लिप बनाएंगे। सही कह रहे हैं आप कि अंधेरा मांगने आया था रोशनी की भीख, हम अपना घर ना जलाते तो और क्या करते। मीरा सेठी आपसे पूछ रही हैं कि how did he become, how did he come to be such a staunch rationalist in this society?
वेल, सबसे बड़ी चीज़ तो ये है कि एक तो ये बहुत ज़्यादा जो सोशल कन्फर्मिटी होती है, इसका मुझे बचपन से शौक नहीं था। वही बात कि एक इनहेरेंट भी आप में फैकल्टी होती है किसी चीज़ की। So I always like to be distinguish from the mass. सबसे बड़ा मसला जो मैंने देखा इस मुआशरे के अंदर वो यही था कि सारा क्रिटिसिज्म जो है वो एक स्टेट के ऊपर है या फिर वो पावर जो जहाँ पर लाई करती है उसकी तरफ है, लेकिन जो मैसेज हैं, क्योंकि मैं एक फ़र्क ये रहा कि बिल्कुल लोअर मिडिल क्लास लाइफ से उठ के जो है ना वो यहाँ पर बैठा हुआ हूँ, आज आपसे बात कर रहा हूँ। और मैं एक ऐसे स्कूल में गया जहाँ पर कोई फैसिलिटीज़ नहीं थी, तकरीबन डेढ़ दो सौ रुपये मेरी फ़ीस थी स्कूल की। विहाड़ी में मैं पैदा हुआ, वहाँ से यहाँ पर आया, कभी क्वालिटी एजुकेशन नहीं मिली, दोस्त वगैरह इस तरह के नहीं थे जो बड़ी एकेडमिक बातें करते हों, ये सब करते हों। तो <clears throat> आइसोलेशन में ज़्यादा वक्त गुजारा है और तकरीबन कह सकते हैं कि दो तीन साल पहले तक तो एक बड़ा पार्ट लाइफ का वो आइसोलेशन में गुजरा है, सोशलाइज नहीं किया इतना। तो इसीलिए जो मुआशरे के बिलीफ्स जो इतने ज़्यादा कह सकते हैं कि Rationality के बिल्कुल ऑपोजिट हैं, क्योंकि यहाँ सुपरस्टिशन भी डीपली इंग्रेन्ड है और यहाँ पर डॉगमेटिज्म भी इतना ज़्यादा है कि आपको मालूम है कि लोअर मिडिल क्लास की पाकिस्तानी लाइफ किस तरह की होती है। तो वो सारी अपनी आंखों से देखी और साथ साथ ये भी था कि कन्फर्मिस्ट कभी भी नहीं था, it was natural to me कि हमेशा से पसंद ये था कि जो इस तरह के इस्टेब्लिश नैरेटिव्स हैं उनको डीकंस्ट्रक्ट करें, सोचें उसके बारे में एक्टिवली। तो आहिस्ता आहिस्ता जो है ना वो सेल्फ को डिस्कवर करता है इंसान। ये बड़ी मोटिवेशनल स्पीकिंग वाली बातें करवा रहे हैं आज आप मेरे से, <laughs> लेकिन
हाँ, क्लिप्स चाहिए ना, वायरलिटी चाहिए भाई, क्या हो गया, हमें भी, हमें भी पैसे कमाने हैं।
हाँ, टिकटॉक पे चलाने के लिए।
<laughs>
तो यही है कि इसमें सबसे बड़ी चीज़ ये है कि एविडेंस मुझे कन्विंस कर लेता था। अभी भी, आज भी अगर मुझे लगता है कि अगर मैं ये बात कर रहा हूँ एविडेंस इसके अगेंस्ट है, तो मैं अगले दिन उसको बिल्कुल फेंक सकता हूँ बाहर उठा के। इवन इस पॉइंट के ऊपर तो मैं ये भी कहता हूँ कि जिस तरह मैंने पिछले दो तीन साल हर बात के अंदर Nietzsche को कोट किया और ये सारा कुछ किया, मुझे उससे उसमें बहुत सी प्रॉब्लम्स नज़र आना शुरू हो गई हैं अब। और मैं किसी भी चीज़ को दो तीन साल से ज़्यादा जो है वो डीपली फॉलो नहीं करता और उससे निकलने की कोशिश करता हूँ। तो यही है कि आपकी जो भी रियलिटी बनी होती है वो एक पर्सपेक्टिव होता है एक्चुअली। तो ये पर्सपेक्टिविज्म की सेंस जब आती है ना दिमाग के अंदर, फिर समझ आती है कि ऑब्जेक्टिविटी इतनी नहीं है, तो एविडेंस की रिस्पेक्ट शुरू होती है इंसान की। तो ऑब्वियसली हर इंसान रैशनल बन सकता है अगर वो सेफ्टी से निकलने की कोशिश करे, क्योंकि हर इंसान एविडेंस मांगता है, आर्ग्यूमेंट करने की फैकल्टी भी रखता है। और छोटे से छोटा बंदा अगर आप उसके बिलीफ के अगेंस्ट बात करो, वो कहता है क्या सबूत है। ये सबूत मांगने की जो फैकल्टी है यही रैशनलिज्म है एक्चुअली। लेकिन ये जब आप सेफ्टी चाह रहे होते हैं तो फिर ऑब्वियसली कुछ चीज़ों से आप आंखें बंद कर लेते हैं उनके सामने। तो मैंने सेफ्टी नहीं चाहिए कभी भी, चैलेंज किया है अपनी रियलिटी को, एंड इट्स ऑलवेज डिफिकल्ट क्योंकि जिन चीज़ों से आप प्रिविलेज ड्रॉ करते हैं उनके अगेंस्ट होना आसान नहीं है। That's why it was easy for me in compare comparison to other people.
I agree with you. लोग, काफ़ी लोग पूछते हैं कि भाई मैं क्या सीखूं, पहले मैं बोलता हूँ अनलर्न तो कर लो। सबसे जो इंसान जो जो आपने सीखा है ना ज़िंदगी में, आपको पढ़ाया गया है, अगर आप वो शेड कर सकते हैं और ज़ीरो से स्टार्ट कर सकते हैं right now, that is the best thing you can do for yourself. Starting from zero is a lot better than where most of us start from. वो जो कार्टेशियन मेथड है वो आप कर लें। आपने Nietzsche का जिक्र किया और आप जो बायोलॉजी की बात कर रहे हैं वो नीचियन नज़र आ रहे हैं हमें उसके अंदर। How do you grapple with that idea? And I think पहले भी हमने ये थोड़ा बहुत डिस्कस किया हुआ है कि how do you differentiate कि यार Nietzsche की मुझे ये बातें तो पसंद है, लेकिन अगर नाजीज़म को ये बातें पसंद थी उसकी, या हायरार्की और बायोलॉजी और रेस के बारे में Nietzsche की जो बातें हैं वो मैं कम्प्लीटली रिजेक्ट करता हूँ। I mean I think World War Two में जर्मनी के जो सोल्जर्स थे वो भी Nietzsche की किताबें पढ़ रहे होते थे। So how, how do you grapple with the reality that at one point there are a lot of ideas that you love and that you encapsulate and that you perpetuate, but at the same time there are also these dangers to the Nietzsche philosophy?
देखिए, पहली बात तो ये है, इससे पहले भी मैं ब्लैक होल में जब गया था तो वहाँ भी इस पर डिस्कशन हुई थी। तो इस पे बेसिक चीज़ ये है कि Nietzsche का कोई पॉलिटिकल सिस्टम था ही नहीं। उसने हमेशा से एक साइकोलॉजिस्ट की तरह बिहेव किया है, जिसने इंडिविजुअल जो उसको अपना सब्जेक्ट बनाया, सोसाइटीज़ को नहीं बनाया। इसीलिए मेटा नैरेटिव आपको कोई Nietzsche का नहीं मिलेगा कि मुआशरे के अंदर ये सियासी निज़ाम होना चाहिए, उसके अंदर ये ये वैल्यूज़ होनी चाहिए। तो वो मार्क्स नहीं था, ना ही वो कोई मेटा मेटा नैरेटिव देने वाला था। इसीलिए उसने इंडिविजुअल्स पे काम किया और वो he is more of a psychologist actually. वो था भी फिलोलॉजिस्ट था, फिलोसोफर नहीं था। वो एंशियंट रोम की और ग्रीस की जो हिस्ट्रीज थी उनको कंसल्ट करके Philosophy बनाई एक। तो जो नासिज्म नाजिज्म वाली चीज़ हुई उसमें जो बेसिक टेक्स्ट यूज हुआ वो था will to power, जो इसकी किताब थी। तो अब वो उस किताब के बारे में ये एविडेंट है, मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। उस पर बहुत सी किताबें, आप वॉल्टर कॉफमैन की बायोग्राफी पढ़ लें Nietzsche की, या फिर आप स्यू प्रीडोक्स एक writer है उसकी किताब है I am a dynamite, वो भी Nietzsche की बायोग्राफी है, वो पढ़ लें, या किसी भी writer को आप पढ़ लें, इवन स्टीफन हिक्स को पढ़ लें, Nietzsche एंड द नासीज किताब है, बड़ी ज़बरदस्त बुक है, इसको भी पढ़ लें। तो इसके अंदर भी आपको नज़र ये आएगा कि उसने डायरेक्टली कभी भी रेशल बात इस तरह की नहीं की। इनफैक्ट वो तो एंटी सीमाइट नहीं था, उसके लिए उसने सफ़र किया, और उसकी जो बहन थी एलिजाबेथ वो एंटी सीमाइट थी, तो इन दोनों के ताल्लुकात ख़राब हो गए, इसने बॉयकॉट कर दिया उसका। Nietzsche ने कोट अन कोट कहा हुआ है कि the noblest race in Europe is the Jews, वो ये कह रहा है ज्यूज के बारे में। इसके अलावा उसकी किताब नहीं छप रही थी क्योंकि वो एंटी सेमाइटिक चीज़ें नहीं लिख रहा था। दस पे एक ज़रा दूसरा की बात कर रहा हूँ। तो वो रेस को अफर्म करना शुरू कर दे, ये तो इम्पॉसिबल था, पहली बात। दूसरा कोर कॉन्सेप्ट नाजिज्म का नेशनलिज्म है, and Nietzsche hated German nationalism. उसने हमेशा कहा है कि जर्मन कल्चर जो था वो रॉटन है, I am more of a good European that a good than a good German, ये उस कोट एंड कोट उसकी जो है ना वो किताब के अंदर लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं। तो नेशनलिज्म बिल्कुल पसंद नहीं था उसको, और उसने 1875 में एक वॉर में भी हिस्सा लिया था।
फ्रैंको प्रशियन वॉर थी, और दो दिन बाद इतना उसने अपने आप को मलाइन किया कि मैं किधर आ गया हूँ, क्यों जंग लड़ूं मैं अपनी कौम के लिए, इसमें क्या बेटरमेंट है। तो एक ऐसा इंसान को ये कहना कि उसने कह दिया है कि असल में एक रेस की ऑटोनॉमी हो जाएगी और बाकी सारे जो हैं वो लोअर बीइंग्स हैं और हम एरियन रेस जो है ये बहुत ग्लोरियस है, ये असल में नाजीज का प्रोजेक्ट था। और Nietzsche आर्काइव के नाम से उन्होंने एक डिपार्टमेंट सेट किया जिसमें हेडेगर भी काम करता था और फिलोसोफर भी एम्प्लॉयज थे उसके। और उस प्रोजेक्ट का मकसद ये था कि Nietzsche की philosophy को नाजिज्म के साथ लिंक करना है। तो will to power किताब Nietzsche ने लिखी ही नहीं है, ना छापी है, पोस्टह्यूमसली पब्लिश हुई क्योंकि उसकी जो बहन थी एलिजाबेथ वो नाजी पार्टी की रुकन थी और उसने हिटलर को इसके घर भी बुलाया इसके मरने के बाद। उसकी बड़ी मशहूर तस्वीर भी है हिटलर की नाजी सॉरी Nietzsche के घर खड़ा हुआ था वो, तो वो तस्वीर बड़ी मशहूर है इसकी। उसकी स्टिक भी गिफ्ट की एलिजाबेथ ने हिटलर को। और जो इसकी किताब बनाई, सॉरी जो मूवी बनाई बाद में इन्होंने ट्रायम्फ ऑफ द विल, जो प्रोपेगेंडा के लिए नाजीज ने यूज की, वो भी Nietzsche के फलसफे पे बनाई। तो ऑब्वियसली हर philosophy के अंदर इतने बड़े बड़े लूप होल होते हैं कि इंसान उसको इस्तेमाल करे अपने एंड्स के लिए। ये रिलीजन्स के साथ भी हुआ है, आईसिस भी करती होगी और भी बहुत सी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो करती हैं। तो एक तरफ सूफिज्म वाला इस्लाम है, एक तरफ सलाफिज्म वाला इस्लाम है। तो हर philosophy में ये कैपेबिलिटी होती है कि उसको इस्तेमाल किया जा सके। जहाँ तक मेरे डिसएग्रीमेंट्स हैं Nietzsche से, तो वो ये है कि एक तो जो उसकी मिसोजिनी वाला एस्पेक्ट है वो तो है ही, उस पर बहुत बात हो चुकी है कि उसको मैं बिल्कुल एंडोर्स नहीं करता हूँ, क्योंकि उसने जेंडर को भी जो है वो बहुत ज़्यादा स्टीरियोटाइप किया और उसको लगा कि ख़वातीन के साथ जो है ना वो सिर्फ एक दो काम ही हो सकते हैं, he she is just there to pacify the warrior and the man is the warrior actually. तो एक तो वो चीज़ है। दूसरा ये है कि उसने ओवर एक्सपेक्ट किया एक इंडिविजुअल से कि वो सारी मोरालिटी अपनी स्क्रैच से बना लेगा, जो कि 99% लोगों की फैकल्टी नहीं होती। वो अपनी आइडियल वर्ल्ड नहीं क्रिएट कर सकते, वो फॉलोअर साइकोलॉजी के साथ पैदा होते हैं। तीसरी चीज़ ये थी कि उन्होंने Nietzsche ने सफरिंग को ग्लैमराइज कर रखा है, ठीक है, और वो उसके अपने जो इवेंट्स थे सारे ज़िंदगी के उसमें वो नज़र आते हैं। तो इसमें मैं रेकमेंड करूंगा लोगों को कि वो कार्ल युंग जो एक साइकोलॉजिस्ट है उसका क्रिटिसिज्म है Nietzsche का, उसको पढ़ें। और उसने बड़ा एप्टली डिफाइन किया कि Nietzsche का मसला क्या था। तो उसने यही कहा है कि जो किताब थी जिसमें वो जो उसका वो जो बनाया था आर्किटाइप उसने किताब के अंदर दस पे एक ज़ाराथुस्त्रा के अंदर, तो जो ज़ाराथुस्त्रा था वो एक्चुअली एक गॉड इमेज था, वाइज ओल्ड मैन वाला आर्किटाइप था। आर्किटाइप भी अब बड़ी लंबी डिबेट हो जाएगी, आर्किटाइप भी बड़ी कॉम्प्लेक्स चीज़ है, वो भी आप पढ़ सकते हैं क्या है। तो वो The great wise old man वाला जो इमेज था ना कि मुझे सब पता है, मेरे से सीखो आके, और मुझे पता है कि रियलिटी क्या है, तुम सबको जो है ना वो मुझसे आके सीखना चाहिए, मैं बताने के लिए भी जाऊंगा और मैं सोसाइटी टू सोसाइटी मूव करूंगा और उनको एक मॉरल सिस्टम दूंगा या उन्हें कहूंगा तुम्हारे मॉरल सिस्टम ख़राब हैं। तो इस बात के ऊपर कार्ल युंग ने कहा कि Nietzsche की मैडनेस का राज भी यही था, क्योंकि जब आप एक वाइज ओल्ड मैन का आर्किटाइप अपने दिमाग में इमेजिन कर लेते हैं तो मैडनेस के अलावा चारा ही कोई नहीं है, क्योंकि सोसाइटी के अंदर रहना अजाब बन जाता है, अपनी तरह का कोई इंसान नहीं मिलता, तो एक वो कॉम्प्लेक्स क्रिएट हो जाता है आपके अंदर। तो बड़े क्रिटिसिज्म है इसके। और फिर उसकी हमेशा से मैं लोगों को रेकमेंड करता हूँ कि philosophy पढ़ने से पहले किसी भी फिलोसोफर की, चाहे वो मार्क्स हो, कांट हो, कोई भी हो, philosophy पढ़ने से पहले उसकी बायोग्राफी पढ़ो, क्योंकि अगर बैकड्रॉप नहीं पता आपको कि वो किस दौर में ये सब लिख रहे थे तो आप उनकी सारी philosophy को गलत लोगे हमेशा से। तो मैंने जब Nietzsche की बायोग्राफी पढ़ी तो बहुत सी चीज़ें उसकी अपनी लाइफ में नहीं हुई जो वो हमें कह रहा था करने का। मतलब फ्रैंको प्रशियन वॉर में दो दिन लड़ा जाके और खून देखकर उल्टियां आना शुरू हो गई उसको, और हमें कह रहा है कि ज़िंदगी का मकसद ही वॉर है, सबसे ग्लोरियस चीज़ जंग है और उसके बगैर पीस में ज़िंदगी का मीनिंग ख़त्म हो जाता है। तो मैंने ये देखा कि यार एक इंसान अपनी लाइफ में अपनी philosophy को एम्बॉडी नहीं कर सका, then how can we say that his philosophy is has the potential of embodiment as well? So that's where I found some deeply ingrained problems, but not to take away anything from him, he's still the best philosopher that I've ever read, क्योंकि जो उसकी insight है वो बहुत ही magnificent है।
हाँ, and how people get used. हम तो यहाँ फैज़ या जालिब या इकबाल की शेरी, शेर व शायरी, अ, कौन लोग यूज़ कर रहे होते हैं जिनके खिलाफ प्रॉब्लम उन लोगों ने लिखा था, and, uh, people who are interested in how things get used and abused and, uh, bastardized, वो नाजीज़म और रिचर्ड वागनर भी पढ़ सकते हैं कि किस तरह ओपेरा और music also somehow became a symbol of Nazism. How narrative is built in this generation.
Well, narrative is built by the overproduction of your version of truth, क्योंकि उसमें यही है कि ऑब्जेक्टिव कोई क्लैरिटी नहीं है, चेक तो हो ही नहीं सकती कोई चीज़। अगर एक ट्रेंड चल गया है ट्विटर के ऊपर या के ऊपर, तो उसको इतना ओवर प्रोड्यूस कर दो कि उसके अगेंस्ट जो सच बोला जा रहा है वो मंजर से गायब ही हो जाए।
हम्म।
आपकी और मेरी टाइमलाइन कैसे बनती है? उन्हीं ट्रेंड्स की बेसिस पे बनती है, रैंडम सिलेक्शन होती है। तो ये डिजिटल एज के अंदर होना ही यही था अल्टीमेटली, ठीक है। इसको नील पोस्टमैन वाली बुक भी मैं हमेशा लोगों को बताता हूँ कि एक दो किताबें, एक टेक्नोपोली है और दूसरी अम्यूजिंग आवरसेल्व्स टू डेथ है। इसके अलावा द ब्रेव न्यू वर्ल्ड जो बुक है वो भी बड़ी ज़बरदस्त किताब है, वो भी पढ़ सकते हैं। तो मॉडर्न लाइफ के बारे में आपको वो बताती है कि ये किस तरह से हमारी रियलिटीज़ अब आके शेप हो रही हैं। तो वही बात कि एक एक मॉडल था जॉर्ज ऑरवेल का 1984 वाला, कि ट्रूथ को छुपा लिया जाएगा रियासत की तरफ से, बिग ब्रदर की तरफ से, सेंसरशिप और फियर को इस्तेमाल करके। लेकिन एक हक्सली का मॉडल है, ऑल्डस हक्सली, जिसने ब्रेव न्यू वर्ल्ड लिखी, और वो मॉडल ये है कि ट्रूथ के इतने वर्जन क्रिएट हो जाएंगे कि आपके पास टाइम ही नहीं होगा असल वाले को तलाश करने का। तो ये है आज की दौर में नैरेटिव को बनाने का तरीका कि उसको ओवर प्रोड्यूस करो, वो बन जाएगा, चाहे वो गलत हो या सही हो, nobody cares for the truth.
Yes. हम खान साहब को लोग समझते हैं कि वो इडियट हैं, वो बिल्कुल इडियट नहीं है। अगर आप गॉबल्स पढ़ें तो वो बहुत मज़े से वो छापते हैं these things that happen.
He's the only that we have ever had, Imran Khan, and he's brilliant in that realm.
Ji 100% ये जो नाजी सलूट जैसी चीज़ें हैं ये बाय डिज़ाइन होती हैं, ये बाय एक्सीडेंट नहीं होती। Ways to decrease extremism.
Extremism of what kind? क्योंकि अगर तो आप पॉलिटिकल, सॉरी, अगर आप रिलीजियस रेडिकलिज्म की बात कर रहे हैं तो उसमें सिर्फ और सिर्फ पर्सपेक्टिव्स मैटर करते हैं। अपनी सोसाइटी को ओपन अप करें इंफॉर्मेशन के लिए, और जिस तरह से रियासत ने ज़िया के ईरा के बाद से कसम खाई थी कि हम जो आपकी नज़रियाती सरहदें हैं उसके भी मुहाफ़िज़ हैं, तो मैं हमेशा ये कहता हूँ कि नज़रियाती सरहदों को छोड़ दो, इसके अलावा जो करना है करो, कारोबार करो, सियासत में मुदाखलत करो, जो मर्जी करो। नज़रियाती सरहद में जो इनकी मुदाखलत होती है ना, उससे माइंड जो है वो तबाह हो जाते हैं असल में, क्योंकि आप जो टेक्स्ट लिखवाते हैं बच्चों से स्कूलों के अंदर, जो किताबें छापते हैं, आप नॉलेज को कंट्रोल करने लगते हैं। तो पहली फैकल्टी जो नाजीज यूज़ करते थे वो इंफॉर्मेशन की थी। गॉबल्स को, गॉबल्स ने सिर्फ पहली रिक्वेस्ट प्रोपेगेंडा मिनिस्टर बनने के बाद हिटलर को क्या की थी, मुझे जर्मन रेडियो दे दो, मैं सब ठीक कर दूंगा, सिर्फ जर्मन रेडियो दे दो मुझे। और वो उसको दिया और तमाशा देखा कि पूरी कौम जो है मर रही थी उसकी एक लुक लेने के लिए। आप नॉर्थ कोरिया में देखें, और नॉर्थ कोरिया में आज तक ये होता है कि जो अप्रेसर है, कि वो क्या नाम है इसका यार, वो जहन से निकल गया मेरे, जो चेयर किम जोंग उन, इसका जो बाप था किम जोंग इल, वो अभी तक जो है ना वो रूलर है मुल्क का, वो मर चुका है फिर भी।
Kim Jong Un.
तो लोग उसको अभी तक पूछते हैं कि वो जिंदा है, कहीं ना कहीं हमारे साथ है। और जब उसकी डेथ हुई तो इस तरह लोग रोए कि एक मैस हिस्टीरिया लग रहा था कि सड़कों पे खड़े होके मातम कर रहे हैं। अक्सर लोगों ने खुदकुशियां कर ली एक ऐसे इंसान के मरने पे जो इतना बुरी तरह से ऑप्रेस कर रहा था पूरी कौम को कि वो कहता है बाल भी एक जैसे कटवाओ सारे, बाहर से कोई अंदर नहीं आ सकता, मुल्क नहीं छोड़ सकते।
ठीक है, और नेशनल ड्रेसेस अनाउंस हो रहे हैं कि सबने ये पहनना है, आज ये कलर पहनना है, किसी किस्म का सोशल मीडिया नहीं है, ओपननेस नहीं है, इतने ऑपरेशन के बाद भी लोग उसके मरने पे रो रहे हैं। तो ये हालत हो जाती है जब आप इस तरह के एक्सट्रीमिज्म को अडॉप्ट कर लेते हैं। तो इंफॉर्मेशन की अवेलेबिलिटी जो है, जो पर्सपेक्टिव्स हैं, जो मैं और आप इस वक्त बात कर रहे हैं, जो एक पॉपुलर नैरेटिव के अगेंस्ट है, अनपॉपुलर ओपिनियन है, क्योंकि हीगल ने कहा था कि ट्रूथ जो है वो तीन अटेम्प्ट्स में सब्सटांशिएट होता है, thesis, antithesis and then the higher form is synthesis. तो जब तक एंटीथेसिस आता रहेगा रेडिकलिज्म नहीं आ सकता। ये तभी आता है जब सारा एंटीथेसिस बंद कर दिया जाए और एक नैरेटिव प्रिवेल कर जाए, वो रियलिटी बन जाए। जब आपको अंदाज़ा होता है कि मेरी रियलिटी एक पर्सपेक्टिव है, तब आप रेडिकल हो ही नहीं सकते। शायद रसल ने कहा था कि I can't die for my beliefs because I might be wrong.
I think अब आप तैयार हैं श्रूम्स करने के लिए, आप आ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता श्रूम्स वाली दुनिया में। 10 major necessary steps Pakistan really needs right now.
10?
हाँ, एक दो दे दें।
Well, lot. Well, it depends कि सोशल है, पॉलिटिकल है। ये सवाल इस, इसके बड़ा मुश्किल है। अगर तो पॉलिटिकल सवाल है तो फिर उसमें तो क्या कहा जा सकता है। सबसे बड़ा मसला ये है कि जहाँ इख्तियार है वहाँ इख्तदार नहीं है, जहाँ इख्तदार है वहाँ इख्तियार नहीं है। ठीक है, तो अगर तो आप कोई ऐसा मैकेनिज्म बनाएं कि जिन लोगों के पास इख्तियार है उनको इख्तदार भी मिल जाए फिर, या तो वो तो इससे भी बेहतर है, मैं समझता हूँ। एटलीस्ट सवाल तो होगा ना कि भाई ये कर कौन रहा है। अभी तो सारा कुछ किया किसी और ने, पढ़ किसी और के ऊपर गया, जो खान साहब भी रोते फिर रहे हैं आजकल। तो ये चीज़ है कि पहले तो ये जो पावर है और ये जो मैंडेट है, इसको हमें एक पॉइंट पे कंसंट्रेट करना है, number one. Number two is to strengthen the sense of personal agency. पाकिस्तानियों के अंदर पर्सनल एजेंसी की सेंस नहीं है। वो समझते हैं कि मेरी आपकी ओपिनियन, मेरे बिलीफ्स, आपके बिलीफ्स ये मैटर नहीं करते, एक कलेक्टिव कन्फर्मिटी मैटर करती है। तो जितनी वेस्टर्न thought थी जिसकी बेसिस पे डेमोक्रेसी का सिस्टम प्रिवेल किया, जो हमने इम्पोर्ट किया है, या तो पार्लियामेंट को बंद कर दो ना, या कहो कि पॉपुलर वोट लेना ही नहीं है, वेस्टमिंस्टेरियल मॉडल को तबाह कर दो, तो फिर कर लो अपनी चीज़ें। लेकिन अगर मॉडल उनका लिया है तो फिर उसकी thought पढ़ो सारी कि वो कहाँ से आया था। तो जो ग्रीस में जो चीज़ प्रैक्टिस होती थी वो पर्सनल एजेंसी की सेंस थी। हर ग्रीक सिटीजन की जो ओपिनियन थी उसकी सैंक्टिटी थी, और वो समझता था कि मेरी ओपिनियन मैटर करती है। तो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि पाकिस्तानियों को कलेक्टिव से निकल के इंडिविजुअल की तरफ बढ़ना पड़ेगा, क्योंकि जब इंडिविजुअलिज्म प्रिवेल करता है उसके बगैर कहीं भी डेमोक्रेसी आज तक नहीं सस्टेन कर पाई। तो आप जितने भी जो है वो इसको डायग्नोज कर लें मसलों को कि यार एस्टैब्लिशमेंट ये करती है, वो होता है, ये होता है, रेवोल्यूशन तभी आ जाएगी जब इंडिविजुअलिज्म की सेंस प्रिवेल करेगी और मुझे लगेगा कि मेरा कॉन्स्टिट्यूशन अगर टूटा है तो मेरे राइट्स गए हैं, मैं मिठाइयाँ नहीं बांटूंगा उसके ऊपर। तो इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि एक फिलोसॉफिकल चेंज के बगैर पॉलिटिकल चेंज नहीं आ सकता।
I agree. मैं मेरी भी अब थीसिस यही है कि मिलिट्री इंटरवेंशन प्रॉब्ली Pakistan का सेंट्रल मसला है, क्योंकि अगर आप देखें कि security of law, security of contract नहीं है तो जुडिशरी में कौन इंटरवीन करता है? डेमोक्रेसी Pakistan में थ्राइव नहीं करती, कौन इंटरवीन करता है? अगर आतिफ मियाँ पॉडकास्ट पे आते हैं और कहते हैं Pakistan का फंडामेंटल इकोनॉमिक मसला रियल एस्टेट सेक्टर है कि रियल एस्टेट में इतने इंसेंटिव्स हैं कि कोई कहीं और इन्वेस्ट नहीं करता, कौन चलाता है Pakistan का रियल एस्टेट सेक्टर? मीडिया के मसले हैं, कौन चलाता है Pakistan में मीडिया? हद तक अगर आप कहते हैं कि जी ओलंपिक टीम में हमारी टीम नहीं परफॉर्म करती, कौन चलाता है आपकी Olympic team? So more और लेस आई थिंक सेंट्रल अगर इंटरवेंशन खत्म हो जाए तो बाकी इदारे अपने पैरों पे खड़े हो सकते हैं। यासिर जावेद हमारे रेगुलर लिसनर हैं, सिंस आपने इंडिविजुअलिज्म डिस्कस किया। He says Muzammil is an advocate of individualism that was a product of postmodern Western philosophy. Does he think that this focus on individualism being better than collectivism still stands? We see many individuals who are seizing power or have the potential or are to become tyrannical. I would say maybe populist also would fall within this latter classification.
Well, I think is to begin with is completely wrong, क्योंकि पोस्ट मॉडर्निज्म का फ्रूट नहीं है इंडिविजुअलिज्म, एनलाइटनमेंट रैशनलिज्म का फ्रूट है। और पोस्ट मॉडर्निज्म तो इतनी लेट आ रहा है, उसके बाद Nietzsche ने इसको जो है ना वो इन्फ्लुएंस किया था, और फुको या डेरिडा या इस तरह के जो फिलोसोफर्स थे जिन्होंने पोस्ट मॉडर्न Philosophy दी, जो फ्रेंच पोस्ट मॉडर्निस्ट मूवमेंट थी बेसिकली, वो सारी Nietzsche से इंस्पायर्ड है एक्चुअली। तो ये तो काम हो रहा है जी नाइनटीन्थ और ट्वेंटी सेंचुरी के अंदर। तो आप अगर आप एनलाइटनमेंट की बात करें जो कि उससे बहुत पहले आ रही है, रेनेसांस की बात करें उससे बहुत पहले आ रही है, इटालियन रेनेसांस की बात करें जो द मेडिचीज ने शुरू की, तो वो बहुत पुरानी चीज़ है जिसमें चर्च की मोनोपोली को चैलेंज किया। फिर ग्लोरियस रेवोल्यूशन 1688 की पढ़ लें जो इंग्लैंड के अंदर आई, वो किस प्रिंसिपल के ऊपर आई। फिर वही जॉन लॉक वाला जो टू ट्रीटिसेस ऑफ द गवर्नमेंट किताब है उसकी, उसमें जो सेंस राइट्स की जो इनकॉर्पोरेट हुई जो पहले नहीं थी उस तरह से, जो कि स्लेव ऑनर था आप कहेंगे, आई नो। तो
नहीं, मैं कहूँगा कि I think both of you are using the term individualism separately. I think how you mean the individual is breaking the monopoly of the church and sort of removing the role of God and, you know, prioritizing man and putting the human being at the center of philosophy, whereas maybe how he's using the term is more in terms of how it's used in America, in terms of the individual and, and the, the private, more or less.
नहीं, Post modernist identity politics के कोट अनकोट मूवमेंट जो पूरे वेस्टर्न हेमिस्फीयर में चल रही है वो तो कलेक्टिवाइजेशन है। उसमें तो, उसमें तो कलेक्टिविज्म नजर आ रहा है आजकल कि उसमें तहरीकें चल रही हैं पूरी पूरी, और उसमें एहतजाज भी इकट्ठे हो रहे हैं और राइट्स की बातें भी हो रही हैं, तो उसमें इंडिविजुअलिज्म उस तरह का नहीं प्रैक्टिस हो रहा। मैं तो पोस्ट मॉडर्निस्ट हूँ भी नहीं, पहली बात तो मैं पोस्ट मॉडर्निस्ट हो के इंडिविजुअलिज्म की बात नहीं कर सकता। पोस्ट मॉडर्निज्म में मुझे बड़े मसले नजर आते हैं। फॉर इंस्टेंस वो साइंटिफिक फैक्ट को रिस्पेक्ट ही नहीं करते, और वो ये कहते हैं कि जो अनसाइंटिफिक और साइंटिफिक चीज़ है वो बराबर है, क्योंकि ह-, ये हर चीज़ जो थी वो एक पावर की तरफ से एक्सरसाइज हो रही थी, और साइंस भी एक्चुअली आपको ऑप्रेस करने के लिए पैदा हुई है। उसके बाद क्वालिटी और लैक ऑफ क्वालिटी में फ़र्क ख़त्म कर दिया इन लोगों ने। फुको ने तो यहाँ तक कह दिया कि भाई मैडनेस होती नहीं है, मैंने इस पे आर्टिकल भी लिख दिया, मैं दो साल तीन साल पहले पोस्ट मॉडर्निस्ट व्यूज रखता था और इनकी बहुत सी बातें बहुत अच्छी हैं, ये नहीं कह रहा नहीं है। मैं कभी भी किसी Philosophy को एंटायरली सबमिसिव होके सॉरी उसको रिजेक्ट नहीं करता, और इसके लिए भी यही है कि इसमें बहुत से मसाइल मुझे नज़र आते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि इंडिविजुअलिज्म इससे बहुत पहले जो है ना वो यूरोप में आ चुका था, और इवन मार्टिन लूथर जो था वो इससे बहुत पहले आ रहा था भाई। तो यही चीज़ है कि मेरा नहीं ख्याल कि इंडिविजुअलिज्म इससे निकलता है। दूसरी चीज़ ये है कि जो उन्होंने सवाल किया कि इससे ऑपरेशन आ जाता है रियासत के अंदर, ये वो मैं नहीं समझता बिल्कुल आता है। पॉपुलिज्म को इंडिविजुअलिज्म से कंफ्यूज नहीं कर सकते। पॉपुलिज्म जो है वो एक मैस ड्रिवन आइडियोलॉजी है और उसमें इंडिविजुअलिज्म का कोई स्कोप नहीं है। इवन नाजिज्म के अंदर भी the individual surrender to the collective, तो कलेक्टिविस्ट जहां पर भी होते हैं वो तबाही करते हैं। मैं तो यही समझता हूँ। मैं समझता हूँ कि इंडिविजुअल्स अगर एक मुआशरे के अंदर डिग्निफाइड मैनर में एक दूसरे से इंटरेक्ट करें तो कभी वो मुआशरा इतनी आसानी से फाशिज्म की तरफ नहीं जा सकता, जो कि जर्मन स्टेट में या इटालियन स्टेट में चला गया। और वही इटालियन स्टेट जिसके लिए इकबाल ने यूलोजाइज किया था मुसोलिनी के हक में, मेरे बाजू जितनी लंबी नज़म लिख के, शायद याद आ गया।
I think where where a lot of people get you wrong is they use individualism as selfishness. Maybe where what Yasir meant was कि अगर खान साहब individualistic हैं और अपने individual या selfish interest के लिए कर रहे हैं, I don't think that's how you're using that term.
Individualism is not a political ideology to me. मतलब ये पॉलिटिकल ऑर्डर देने की बात नहीं हो रही।
Hmm.
It's you know it's the respect of your own personal agency की sense is what I am talking about.
Yes.
That's part of what what my argument is based around. अगर खान साहब सेल्फिश है तो वो मैकियावेलियनिज्म है, क्योंकि वो प्रैग्मेटिस्ट होके एथिक्स को अपनी पॉलिटिक्स से माइनस करके अवाम को मैनिपुलेट कर रहे हैं, तो आप फिर मैकियावेलियनिज्म की टर्म यूज करें। इंडिविजुअलिज्म जो है वो पॉलिटिकल सेटअप्स को अफर्म करने की टर्म नहीं है, वो एक बड़ी न्यूट्रल सी टर्म है, उसमें पॉलिटिक्स का फैक्टर नहीं है इतना।
न्यूट्रल तो देखें जानवर होते हैं, आप ये इस तरह की टर्म्स ना यूज करें। <laughs> लेकिन I if if individuals get together, जो अगले लेफ्ट से लेफ्ट से आपको लोग तनकीद करते हैं, शाहराम हसन का जो एक आइडिया बार बार कोट करते रहते हैं कोऑपरेटिव्स का, if individuals get together and sign a contract और have a social contract and they agree on things being a cooperative, that's not a problem, right?
Well, not a problem at all. सोश मैं तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट को मैं तो उसके उस पर चार पांच वीडियोस बना चुका हूँ कि भाई सोशल कॉन्ट्रैक्ट को रीराइट करो अपने, तो मैं तो उसको बिल्कुल बिलीव करता हूँ उसके ऊपर।
Absolutely.
इवन हॉब्स का जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट था मुझे बड़ा पसंद है, वो कि बड़े बड़ी सेंस बनाता है, बड़ा रियलिस्ट है वो। तो I don't have a problem with that. मैं ये नहीं कहता कि इसका मतलब केओस है भाई, मैंने ये पहले भी एक्सप्लेन किया था कि उसका मतलब ये नहीं कि मैं तुम्हें मार दूं तुम मुझे मार दो, मतलब ये तो एक एक strict constructionism of the term है ना एक्चुअली।
ये तो इसी आप जो है ना वो तमाम आइडियोलॉजीज को आप बिल्कुल ही रिजेक्ट कर दें इस बेसिस पे कि उसकी सबसे बुरी इंटरप्रिटेशन क्या होगी। तो इंडिविजुअलिज्म मैं तो इस सेंस में नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि जो हमारे यहाँ पे एक ट्राइबल ऑनर के कल्चर है ना, उसको पर्सनल एजेंसी से और इसके साथ साथ पर्सनल क्या कहना चाहिए, जो एक ऑनर कल्चर होता है उसके बिल्कुल अगेंस्ट जो कल्चर होता है वो डिग्निटी का कल्चर होता है। तो ऑनर को, ट्राइबल ऑनर को पर्सनल डिग्निटी से रिप्लेस करें। That's what I say, and it's a social commentary, not a political commentary.
Absolutely. I think it's just people get stuck on, uh, debating terms without, turns out they're just using the terms completely differently. And if they were to sit together and have a discussion, they would find a lot more to agree on. Uh, kindly share your critical analysis about South Punjab.
Well, that's a very broad question, यार।
हाँ।
South is
बेचारों का कोई नहीं बात करता ना साउथ पंजाब की, तो बेचारे जो साउथ पंजाब से हैं वो लोग हर जगह कोशिश करते हैं कि यार कोई ना कोई तो हमारे लिए आवाज़ उठाए।
नहीं, हम तो उठाते हैं आवाज़ यार, हम, हम तो खुद वहाँ से हैं, लेकिन बेसिकली मेस्ड अप है बहुत ज़्यादा, क्योंकि कभी इतना गौर ही नहीं किया Pakistan की रियासत ने उस तरफ। और वहाँ से काफ़ी मूवमेंट्स भी थी, इवन मेरे वालिद साहब भी एक मूवमेंट के साथ एसोसिएटेड थे जो कि सराइकिस्तान की तारीख थी, जो कि ताज खान लंगा एक पॉलिटिशियन थे मुल्तान के, तो हम बचपन से उनके घर जाया करते थे, देखते थे किस तरह से विजन है उनका, उन लोगों का। तो वहाँ पर अनफॉर्चुनेटली जो सोशल ईवल्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा बड़े हैं, और मैंने इतनी डिजास्ट्रस प्रॉब्लम्स वहाँ ख़वातीन के हवाले से देखी हैं कि मेरी तो ट्रॉमा मेमोरी का वो पार्ट है जिसमें एक बड़े कल्चर के अंदर ये चीज़ें नॉर्मलाइज होती देख रहा हूँ, जिसमें ख़वातीन पे तशद्दुद है या इस तरह की अब्यूज़ है, कोई राइट्स नहीं है। कहीं आप चले जाएं पूरे साउथ पंजाब में, सड़क पे खातून नज़र नहीं आएगी कहीं पे, सिवाय मेन जो अर्बन सेंटर्स हैं उसके अलावा। रियासत ने एक रुपया इन्वेस्ट नहीं किया, एजुकेशन नहीं दी, ये नवाज और शहबाजों ने सारे पैसे लाहौर पे लगा दिए मेट्रो पे, वहाँ कुछ नहीं किया। बेशक डेवलपमेंट हो रही थी थोड़ी बहुत, वहाँ पे अस्पताल बने और बड़ा कुछ हुआ है, लेकिन हमेशा से सराइकी को या जो साउथ पंजाब से आया है उसको अपर पंजाब वालों ने एक प्रेजुडिस वाली सेंस से देखा है। पॉलिटिशियंस की बात कर रहा हूँ, क्योंकि वो कहते ही हैं कि यार ये तो जाहिल होते हैं, इनको तो तमीज़ ही नहीं होती, ठीक है। और मैंने भी बहुत से लोगों को ये कहते सुना है बेसिकली। तो बड़े बिनाइन लोग हैं, उनमें वायलेंस की कैपेसिटी बड़ी कम देखी है मैंने, ठीक है, और शायद उनकी तारीख में भी वायलेंस बड़ा कम है। उनको कहते ही हैं कि ये इतने सादे होते हैं कि कोई भी आके मैनिपुलेट कर देता है इनको। तो ये चीज़ है कि एक ऐसी जगह साउथ पंजाब मैं समझता हूँ है जहाँ रियासत ने कोई तवज्जो नहीं दी, और ये सियासतदानों ने रिपीटेडली जनूबी पंजाब महाज के नाम पे पैसा खाया। वहाँ से पीटीआई में भी बना था, उससे पहले भी बना, अब भी बात हो रही है उसकी। पीपल्स पार्टी ने भी इस पे झूठ झूठे वादे किए हुए हैं, सब कुछ हुआ, आज तक ना सूबा दे सके उनको ना कुछ और। तो कोई सियासतदान लाहौर बैठ के मुजफ्फरगढ़ का, जामपुर का, विहाड़ी का नहीं सोच सकता, बुरे वाला का। इसीलिए हमें साउथ पंजाब के लोगों को सबसे बड़ी चीज़ जो चाहिए वो एक अपना, अपने हुक्मरान चाहिए, एक सेल्फ रूल चाहिए, जो उनको नहीं मिला शुरू से जब से Pakistan बना है।
आप कह रहे हैं उनको शाह महमूद कुरैशी चाहिए।
<laughs> वेल, अल्लाह ना ही करे वो तो।
<laughs> Muzammil, Muzammil, deep pockets is what Multan को चाहिए। आप समझ नहीं रहे हैं हमारी सियासत। अगला सवाल आया है आपसे शाहजेब, what are the 5 steps the government can take to revive the confidence of youth in its government and their own future? Youth को आगे लाया जाए शाहजेब, मेहरबानों को अगली प्राइम मिनिस्टर बना दें। ये एक्चुअली किसका सवाल है वैसे?
ये बात तो बहुत खतरनाक कर दी आपने। खैर, ये इसमें देखें, यूथ तो डिसइनफ्रेंचाइज है ना पूरी। उसकी वजह यह है कि पहले फिर भी कुछ सेटअप था कि स्टूडेंट पॉलिटिक्स जो थी वो कहीं ना कहीं ऑपरेशनल थी ज़िया से पहले, और बड़े-बड़े सियासतदान इवन जावेद हाशमी की तरह के लोग और लोग उन्हीं तलबा की सियासत से ऊपर आते हैं, जो एक ऑल्टरनेटिव था ये एलीट के नेक्सस का। तो अब तो ये है कि वो 30-35 करोड़ रुपया दें या सेनेट में सीट खरीद लें या फिर इतना पैसा बांटें। वो बहुत से पॉलिटिशियंस बांट भी रहे हैं। इवन हमारे साउथ में बड़े हल्के मैंने खुद देखे हैं जहाँ वोट देने पे 70 सीसी बाइक मिलती है ओपनली। इलेक्शन कमीशन को पता है, कुछ नहीं होता उसके बावजूद, ठीक है। तो ये चीज़ है कि यूथ इसीलिए डिसइनफ्रेंचाइज है कि उनके पास पैसे नहीं है। कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में पढ़ने वाले बच्चे सारे बिलियनियर तो नहीं होते, तो इसीलिए वो इस पॉलिटिकल नेक्सस में ब्रेक इन नहीं कर सकते। वो तभी करेंगे जब एक वे फॉरवर्ड नजर आए। सबसे बड़ी गाली ये होती है कोई ये कह दे मैंने सियासतदान बनना है, क्योंकि इतना मेलाइन कर रखा है पॉलिटिक्स को आपने और इतना ज़्यादा इसको ईवल पेंट किया है कि अब किसी का दिल ही नहीं करता नाम ले सियासत का, जबकि गबन हम सारे सियासतदानों के हाथों से ही होते हैं या उन्हीं के बनाए कवानीन से होते हैं जो लेजिस्लेटर।
हम्म।
तो स्टूडेंट पॉलिटिक्स को दोबारा से रिवाइव करना पड़ेगा। पीपल्स पार्टी ने सिंध में किया, पता नहीं, ये तो आप बेहतर बता सकते हैं कि वहाँ पे उसकी कोई इम्प्लीमेंटेशन हो भी रही है या नहीं हो रही, लेकिन यहाँ पर तो मैं कुछ नहीं देखता होता हुआ यहाँ पे, और वही एलिटिज्म की पॉलिटिक्स है। तो सियासतदानों को चाहिए या तलबा को चाहिए कि प्रेशर क्रिएट करें अथॉरिटीज़ के ऊपर कि वो उनको इनकॉर्पोरेट करें पॉलिटिक्स के अंदर दोबारा से, क्योंकि ये जो क्लास होती है पॉलिटिशियंस की, ये जेन्युइन मूवमेंट्स होती हैं। यहाँ से निकल के जब ऊपर आते हैं तो वो सिर्फ प्रिविलेज की बेस पे नहीं आते, उसमें हार्ड वर्क भी होता है, विजन भी होता है, एक्टिविज्म भी इन्वॉल्व होता है। तो वो फिर वो काम नहीं करते कि तनख्वाहें बढ़ा ली और एक दूसरे को गाड़ियां गिफ्ट कर दी और कुछ किया नहीं, या घड़ियां बेच दी जाके अपनी। उनका फिर कोई और विजन भी होता है साथ साथ।
अ, तोशा खाना पे पहुंच चुके हैं आप। ओवरनाइट तो कुछ भी नहीं होता। Restoring student unions is a good thing. उसका इफेक्ट कब नज़र आएगा ये तो सालों बाद ही हमें पता चलता है। जिस तरह 18 अमेंडमेंट का भी अब जाकर हमें चीज़ें नज़र आ रही हैं। Can you please ask him specifically way to start and how to challenge the powerful when all the resources are exhausted?
Well, first of all you yourself have to attain power. अगर मैं एक ऐसी पोजीशन से बात करूं जब मेरे पीछे कोई ताकत नहीं है, मतलब मेरा जो पर्सनल journalism का जो मोटिवेशन थी ना, उसमें एक मोटिवेशन पावर भी थी। ये शायद कोई बात नहीं करेगा, हर कोई कहता है कि मैं सहाफ़त खुदाई खिदमतगार बनने के लिए आ गया था यहाँ पे, अवाम को सच बताने के लिए, या फिर मैं मखलूक खुदा की खिदमत के लिए आया था। मैं नहीं था आया भाई, मैं अपने बिल्स पे करने के लिए आया था, नंबर वन। नंबर टू, अपनी वॉइस को स्ट्रेंथन करने के लिए और पावर ड्रॉ करने के लिए, और चौथा ये था कि स्टेटस को को चैलेंज करने के लिए, ठीक है। ये तीन चार ऑब्जेक्टिव्स थे। तो अगर मैं इतना डिलूजनल और विजनरी हो जाता कि मैं कहता कि मेरी कोई औकात नहीं है, मेरे पास कुछ भी नहीं है, मैं सड़क पे खड़ा होके एक बैनर पकड़ लूंगा तो अगले दिन उठा के ले जाएंगे मुझे, ख़त्म हो जाऊंगा। मैं बचा ही इसलिए हुआ हूँ कि शायद मेरे पास कुछ ताकतें ऐसी हैं जो एक बिल्कुल बेचारे बदहाल जगह से उठ के आए एक स्टूडेंट के पास नहीं है, ठीक है। तो पहले इस पावर को कैंसिल करने के लिए एक ऑल्टरनेटिव चाहिए आपको, उसकी अटेनमेंट के बगैर आपके आइडियाज मटीरियलाइज नहीं हो सकते। Nietzsche ने भी कहा था, I won't support any idea without the power to enforce it. अगर किसी भी आइडिया के पीछे ताकत नहीं है तो फिर उस पर जितनी मर्जी बहस कर लो, वो मटीरियलाइज नहीं होगा। तो इसीलिए पहले किसी भी एंड को अचीव करने के लिए, क्योंकि मैं एक दुनिया को एक रियलिस्ट वर्ल्ड समझता हूँ, मैं इसको एक हॉबिजियन मैकियावेलियन सेंस में देखता हूँ, जिसमें पावर जो है वो एक वाहिद जो है वो एक कह सकते हैं कि डिक्टेट करने वाली ताकत है जिससे दुनिया चलती है। इवन इंटरनेशनल वर्ल्ड भी उसी बेस पे चलती है। इसमें जस्ट और अनजस्ट मैं नहीं समझता इतना सा कुछ होता है, वही बियॉन्ड गुड एंड ईवल वाली बात है। तो वो जो अपर क्लास जो होती है, ताकतवर तबका जो होता है, वो जो कानून बना दे वही कानून की लकीर बन जाती है, और वही अच्छ-, अच्छाई होती है, वही बुराई होती है। अभी लास्ट डेज में हम डिस्कस कर रहे थे कि ये जो 1968 वाला नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी है, उसमें अमेरिका ने कानून किस तरह से बनाया, यूएन ने किस तरह से बनाया कि अगर 67 में आपका बम था तो वो लीगल है, 69 में था तो इलीगल है। तो ये किस बेसिस पे है? पावर की बेस पे है। सिक्योरिटी काउंसिल के 5 मेंबर्स किस बेस पे हैं परमानेंट? कि उनका एक वीटो एक तरफ, पूरी दुनिया एक तरफ, पावर की बेस पे है। तो इसीलिए अगर आपने स्टेट की पावर को चैलेंज करना है तो कुछ ना कुछ आपके पास पहले पावर capital होना चाहिए, उसके बाद आप बात करें, कैलकुलेटिव होके बात करें, टोटली आइडियोलॉजिकल ना हो, क्योंकि मैंने उन लोगों को यहाँ पे फेल होते देखा है, चाहे उन्होंने किताबें लिख ली, सारा कुछ कर लिया, कोई ख़ास फ़ायदा नहीं हुआ।
यहाँ तो वापडा पावर नहीं देती है, आप, आप एक्चुअल पावर की बात कर रहे हैं। Why civil society of Pakistan doesn't protest against social injustice?
Well, because civil society basically is a part of the establishment, ठीक है, और उसमें बहुत से ऐसे लोग हैं जो ड्रॉ करते हैं प्रिविलेज। और वो क्या नाम था, एंटोनियो ग्रामशी, मार्क्सिस्ट थिंकर था, उसने सिविल सोसाइटी पे बड़ा डिटेल्ड काम किया हुआ है और वो यही कहता है कि ये सिविल सोसाइटी है जो रियासत के ऑपरेशन को मटीरियलाइज करती है लोअर क्लासेस के ऊपर या मैसेस के ऊपर, क्योंकि यही क्रोनी बन जाते हैं उनके।
Hmm.
इसी तरह ये सहाफ़ियों की ब्रिगेड जो बड़ी बड़ी एस क्लास मर्सिडीज चलाती है, ये Journalist नहीं है, ये क्रोनीज हैं उसी इस्टेब्लिशमेंट के जो एक ऑपरेसिव फोर्स बनी हुई थी। तो इसीलिए सिविल सोसाइटी प्रोटेस्ट तब करेगी जब वो किसी चीज़ को गलत समझेगी या उस पर रेजिस्ट करने का आइडिया उसके दिल में होगा। फिलहाल तो प्रिविलेज ले रहे हैं उस चीज़ से जो ऑपरेशन हो रहा है, तो इसीलिए पहले रियलाइज करना पड़ेगा ये गलत है भी या नहीं है, फिर आप कोई मूवमेंट चलाएंगे।
This is why the elite loves Musharraf and still praises Musharraf. उनको नहीं फ़र्क पड़ता जी सिविलियन सुप्रीमेसी, डेमोक्रेसी, इन, इन तरह के कॉन्सेप्ट्स पर। जिस तरह खान साहब ने भी कल बोला, मुझे, मुझे क्या डरा रहे हैं, लगा दें मार्शल लॉ, उनको तो नहीं फ़र्क पड़ता। तो जिन लोगों को फ़र्क नहीं पड़ता उनकी कंपनी चलती रहेंगी, उनको फ़ायदे मिलते रहेंगे, डॉलर्स आते रहेंगे। Uh, they will not stand for the people. Again, uh, Ilhan, Doctor Ilhan Naz ने शायद बोला था कि the elite of Pakistan is bogus, तो वो काफ़ी बोगस है। Has he explored Indic philosophies? If yes, what are the learnings and how does he compare it to Western philosophies? If no, why not?
Well, I have looked into Taoism and Confucianism as well, और इसके अलावा जो हिंदुस्तान के जैसे चाणक्य या और इस तरह के फिलोसोफर्स हैं, देखा है मैंने। लेकिन मुझे बेसिकली हमेशा मैं ये रेकमेंड करता हूँ लोगों को कि जैसी आपकी साइकोलॉजी है ना, उस तरह की Philosophy को अपनाएं, क्योंकि वही अब ये बड़ा नीचियन आर्ग्यूमेंट हो जाएगा, डार्विनियन भी है इन इट्स सेंस, कि पहले जो बायोलॉजी आती है, आपकी साइकोलॉजी आपकी बायोलॉजी का रिफ्लेक्शन होता है, और उसके बाद में आती है Philosophy, आपकी Philosophy आपकी साइकोलॉजी का रिफ्लेक्शन होता है। तो ये तीन स्टेजेस हैं एक इंसान को का फ़लसफ़ा अडॉप्ट करने के लिए। तो अगर तो एक ऐसा इंसान है जो डिसेंट को पसंद नहीं करता या ज़्यादा केयर नहीं करता डिसेंट के बारे में, जो कन्फर्मिटी को पसंद करता है और जो हारमोनी के लिए ज़्यादा एनर्जी स्पेंड करता है कि मैं एक हारमोनियस एनवायरनमेंट में रहूं, ना कि एक रिबेलियस एनवायरनमेंट में जिसमें पर्सनल एजेंसी की सेंस कम हो, जो अपनी ओपिनियन को फॉरमोस्ट ना समझता हो, तो उसके लिए है ईस्टर्न Philosophy, क्योंकि ईस्टर्न Philosophy के अंदर इंडिविजुअलिज्म का कोई ख़ास स्कोप नहीं है। अब मुझे पता है ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है, इस पर क्रिटिसिज्म भी होगा, लेकिन मैं इसको इस्टेब्लिश भी कर सकता हूँ। रिचर्ड निस्बेथ की एक किताब है द जियोग्राफी ऑफ thought, उसको ज़रूर पढ़ें। वो ये बात करता है, उसने डिटेल में एक्सप्लेन की हुई है कि वेस्टर्न और ईस्टर्न मॉडल में फ़र्क क्या था बेसिकली। तो कन्फ्यूशियनिज्म के अंदर जो चाइना में इनकॉर्पोरेट हुआ, एक दहाइयों से चला आया, उसमें इंडिविजुअल की जो इम्पोर्टेंस नहीं थी, हार इम्पोर्टेंस थी।
जबकि जो ग्रीक मॉडल था उसमें इंडिविजुअल की इंपॉर्टेंस बढ़ गई। Harmony was not important. Socratic method क्या था? तुमने जो बात की वो तुम्हारे लिए सही, मेरी बात मेरे लिए सही, मैं तुमसे डिसएग्री करता हूँ लेकिन बात करो, मैं उसको रिस्पेक्ट करूंगा, लेकिन मैं अग्री नहीं करता उससे। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होता। तो यही चीज़ है कि यिन एंड यांग भी मैंने पढ़ा हुआ है, थोड़ा बहुत टाओइज्म भी पढ़ा है, लेकिन चूंकि मैं एक ऐसा इंसान हूँ कि मुझे इंडिविजुअल इंडिविजुअलिस्टिक फिलोसफीज पसंद है, इसीलिए ईस्टर्न Philosophy में मेरे लिए कोई अपील नहीं है। और मैं ये नहीं कह रहा ये बुरी है, माइंड you, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आपका फ़लसफ़ा ज़िंदगी का इनफरादियत पे मबनी है, इंडिविजुअलिज्म पे मबनी है, तो फिर आप ईस्ट की तरफ नहीं जा सकते। तो ये नेचुरल है, जैसे आप इंसान हैं उस फ़लसफ़े को अडॉप्ट करें।
His views on student politics, I think ये तो हमने डिस्कस कर लिया। Why students of Pakistan not in the streets for social and economic equality in Pakistan society? बेचारों के पास खानों के पैसे नहीं होते, और अगर वो पेरिफेरी से हों तो वो बुक भी पढ़ लें तो आप उनको उठा लेते हैं। uh, क्या आप उनसे उम्मीद रख रहे हैं? But what are your thoughts?
Well, पहले तो वो जब आते हैं यूनिवर्सिटी में तो प्रोस्पेक्टस साइन कराया जाता है उनसे कि मैं गवाही देता हूँ कि मैं सियासत में हिस्सा नहीं लूँगा, तो आधी सेंस तो वहीं चली गई ना आपकी। और उसके बाद में अगर आप हिस्सा ले लें तो फिर आपका हाल वो होता है। तो मंजूर पश्तीन ने कहा था ना कि मैंने सियासत में हिस्सा लिया तालिब इल्मी की ज़िंदगी से, और हुआ ये कि आज मेरे पास ना पासपोर्ट है, ना मैं दो सूबों में जा सकता हूँ, ना मैं फ्रीली मूव कर सकता हूँ। ये दिया मुझे तालिब इल्मी की सियासत ने। तो अगर आपने ऐसे मॉडल क्रिएट किए हैं जिनको इबरत का निशान बना दिया है सिर्फ सियासत करने पे, तो ऑब्वियसली जो नया बच्चा आया है वो क्यों करेगा? उसकी पहली जो है वो विश यही होगी कि वो फ्लाइट ले और मुल्क से दफा हो जाए। और मैं देख रहा हूँ कि इतनी बड़े पैमाने के ऊपर मैंने होपलेसनेस नहीं देखी पहले। जिससे बात करो वो या वीज़ा की तलाश में है या स्कॉलरशिप की तलाश में है। Nobody sees a future in this country.
Manzoor Pashteen versus Mohsin Dawar पे आपकी क्या राय है?
Manzoor Pashteen nine और in fact ten out of ten times, because I think Mohsin Dawar has uh, undermined the entire cause, and I openly say it. I have no uh, shame in saying this, क्योंकि मैं समझता हूँ कि जो पार्लिमानी जद्दोजहद है उसमें कुछ नहीं पड़ा हुआ। ये सिर्फ एक रूलिंग क्लास की बेट होती है कि एक आधी मिनिस्ट्री आपकी गोद में डाली और आपका मुंह बंद करवा दिया। तो जो मंजूर का तरीका है मैं उसको सपोर्ट करता हूँ। जो जो मोहसिन ने किया है, मंजूर की सारी स्ट्रगल को उसने डेंट पहुंचाया, मैं ये समझता हूँ। वो खुद चाहे ना समझे वो और बात।
This is always very confusing to me as well कि आप विद इन एक सिस्टम, जो सिस्टम मौत रिडन है, बर्बाद है, सिस्टम में आकर चीज़ें बेहतर करें या सिस्टम से बाहर रह के चीज़ें बेहतर करें, there two two different ways to do it. I don't personally have an opinion on it.
वो उस बिलावल भुट्टो की कैबिनेट में है जब नारे लगे अभी आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस पे अली वजीर को रिहा करो, बिलावल ने कहा उनके सामने एहतजाज करो जो रिहा कर सकते हैं। तो भाई मैंडेट नहीं है तो चले जाओ फिर, तुम भी वही बात कर रहे हो जो इमरान खान ने की है। तो इसका मतलब ये है कि आप ऐसे लोगों के साथ मिलकर खड़े हुए हैं। राव अनवार ने क्या किया था?
उसके साथ अब कौन बैठा हुआ है? तो ये चीज़ है कि इन्होंने, मैं समझता हूँ, अंडरमाइन किया है। बहुत से पश्तून दोस्त मेरे मुझे शायद ना एक्सेप्ट करें इस ओपिनियन को, लेकिन मैं तो क्लियर हूँ इस चीज़ को लेके, क्योंकि मैं समझता हूँ Pakistan में पार्लिमानी सियासत से इस सिस्टम, इस मॉडल के अंडर चीज़ें अचीव नहीं हो सकती।
मे बी एवोल्यूशनरी तरीके से चीज़ें हो सकती हैं। मिसिंग पर्सनस का बिल जो नहीं पास हुआ पिछली गवर्नमेंट में, वो इस गवर्नमेंट में पास हो गया। तो yes, crumbs off the table of the elite, but crumbs also help million. So we have to do both. I think जो आउटसाइड द पार्लियामेंट मूवमेंट्स हैं उनको भी सपोर्ट करें और पार्लियामेंट के अंदर जो लोग हैं उनको भी प्रेशर करें till the system changes. We also need to pressurize the people in the system to do better. I, it's not an either or, in my opinion. And Mohsin Dawar, uh, Manzoor Pashteen, both of you are welcome to come on the podcast to discuss this as well. Ask him, according to him, how can Balochistan be brought into mainstream politics? What are the factors that are not letting it happen? Factors तो नहीं है, factor ही है, but चलें.
नहीं, मैंने बड़ी डिटेल्ड वीडियो बनाई है इसके ऊपर, वो आप देख सकते हैं जाके, और काफ़ी चीज़ें हैं इसके अंदर बेसिकली। लेकिन पहली चीज़ ये है कि कुछ इन्वेस्ट तो करो यार, ना कोई यूनिवर्सिटी बनाई, ना वहाँ पर दुनिया की सबसे बुरी चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट है, ख़वातीन के पास प्रेगनेंसी में जो है ना वो एक प्रोटीन की तक एक्सेस नहीं है कि वो कुछ खा लें इस तरह का, पीने का साफ पानी पैंसठ फीसद बलोचिस्तान के पास नहीं है। तो आपने तो इंसान ही नहीं समझा, तो बाकी और चीज़ें तो बहुत दूर की बात। मेरी वीडियो देख लें, इस पर आपको आइडिया हो जाएगा।
Please ask him directly what are your biases and prejudices. मैं अपने भी बता देता हूँ। इंटरेस्टिंगली लोग बड़े शौक होंगे, uh, 2013-14 तक तो मेरे वही बायसेस और प्रेजुडिसेस थे कि Pakistan में सबसे बुरी चीज़ पीपीपी और पीएमएलएन है और नवाज शरीफ और जरदारी चोर हैं और ये Pakistan का सबसे बड़ा मसला है। 2013 में मैंने पीटीआई को वोट दिया, कैंपेनिंग भी की, अ, जलसे भी किए तीन तलवार पे, उसके बाद शो भी किया। But as you grow you learn and unlearn. But what, what do you feel in your journey, आपके बायसेस प्रेजुडिसेस से जो आप सामने आए हैं?
वेल, आपने तो अभी सुना शुरू में कि मैं ज़्यादा हमें से शुरू हुआ था, मेरे तो बहुत, मैं तो
I don't know which one is worse, मेरा यूतियापा या आपका brass tacks.
नहीं, मेरा और भी बड़ी चीज़ें थी। इंडिया का फोबिया भी था मुझे कि भाई ज़िंदगी में मकसद ये है कि वहाँ लाल किला और वही जो है ना वो एक्सपेंशनिज्म और पैन इस्लामिज्म की philosophy मेरे दिमाग में चढ़ी हुई थी बुखार की तरह मुझे, कि बाकियों को मारना है, ये करना है, टोटली रेडिकलाइज्ड माइंड जो होता है ना उस तरह का, तो वो था बेसिकली। तो मेरे तो हॉरिबल किस्म की ओपिनियंस थी पहले, मैं कहाँ से शुरू करूँ कहाँ ख़त्म करूँ। बात ये है कि अनफॉर्चुनेटली यहाँ तक आ गए हैं, बस बहुत है इतना।
It's, it's so interesting, you know, जब लोग मुझे भी कहते हैं कि आप क्यों बकवास करते रहते हैं, ये ना उम्मीद है कुछ लोग, right? I mean people who are Imran Khan supporters और who are Nawaz Sharif supporters और PPP supporters are convinced, and then I meet people and I am shocked. मतलब मेरा एक दोस्त है अब, उसने मुझे बताया कि वो तालिबान के कैंप में जाकर ट्रेनिंग ले चुका है, एंड आई वाज लाइक तुम and normal person that I hang out with and everybody hangs out with now, एक और इंसान है जी।
Sorry to cut माजिद नवाज का शायद पता हो आपको, उसकी स्टोरी सुनी है?
नहीं।
जबरदस्त स्टोरी। तो उसकी वो, उसका, उसका जर्नी आप लोग पढ़ें, वो गया था आईएसएस के कैंप में और अब वो क्या बन चुका है, मतलब अब बड़ा रैशनल आदमी है, तो बड़ी उसकी
सो एक और मेरा बहुत ही बहुत ही करीबी दोस्त है, वो फुल टाइम तबलीगी था, एंड अब वो कौन है उसको आप सब जानते हैं, लेकिन मैं फिर बताऊंगा नहीं, लेकिन अगर मैं बता देता तो आप लोग अभी इस वक्त शौक में चले जाते हैं, पानी पी रहे होते तो थूक देते।
इसी तरह की।
<laughs>
पीटीआई वाला प्राइस भी था और मेरा किया सपोर्ट उसको भी मैंने अच्छी तरह, लेकिन मुझे याद है कि जब समीउल हक के पता नहीं बेटे को या पोते को टिकट दी थी इमरान, नहीं पैसे भी दिए थे और टिकट दी थी सेनेट की।
मदरसे को।
That was the day when first time मैंने कहा कि नहीं भाई ये तो कुछ और होने लगा यहाँ पे, तो उसके बाद से अब देख लें।
I think when Javed Hashmi left, that was, that was my like, hmm, मतलब इमीडिएटली तो I was like ये क्या किया इसने, छोड़ दिया। बट फिर उसने जो इन, इंकशाफात किए एंड पार्लियामेंट पे डायरेक्टली आपने देखा कि आप वायलेंटली अटैक कर रहे हैं। You know when we talk about law and order and the freedom to protest, एक आदमी एक मॉब को लीड करता है वायलेंटली अटैक करने के लिए पार्लियामेंट, और कोई लॉ एंड ऑर्डर, कोई, आ, उस पर कुछ भी नहीं होता। Uh, that's telling. And now I know people will be like 1998 में नवाज शरीफ सुप्रीम कोर्ट किया था, हाँ बिल्कुल किया था, उस वक्त उसको करना चाहिए था। Why is there an asym-, asymmetry in Pakistan politics? Please explain why every popular party is right wing. Why is the left wing and what happened to it? They were all killed. People who were principled were murdered and the rest of them had to bend down or be killed. आपकी क्या राय है?
Well, they did not have, have the power behind their ideas actually. अगर आज Pakistan की 51% अवाम सेकुलरिज्म को अच्छा समझना शुरू कर दे, ख़वातीन को हकूक देने की हामी हो जाए, माइनॉरिटीज़ को रिस्पेक्ट करने की हामी हो जाए, तो ये सारी पॉलिटिकल क्लास या तो सेकुलर बन जाएगी या गायब हो जाएगी। तो डेमोक्रेसी में क्या है, टिरनी ऑफ मेजॉरिटी है ना बेसिकली। मैं तो एक पॉलिटिकल नाइलिस्ट हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कोई सियासी निज़ाम परफेक्ट और आइडियल नहीं है। डेमोक्रेसी भी हमारी मजबूरी इसलिए है कि हमारे पास उससे बेहतर निज़ाम नहीं है। अदरवाइज तो प्लेटो ने, अरिस्टोटल ने हज़ारों साल पहले ही कह दिया था कि इसमें से निकलेगा सिर्फ पॉपुलिज्म, और वही हो रहा है आजकल। वही जो, जो हम देख रहे हैं कि जो मीठी मीठी बातें करते हैं वोट उनके हैं, और जो डायग्नोज करते हैं प्रॉब्लम्स को उनको लोग कहते हैं कि आप साइड पे हो जाएं। और ट्रम्प का राइज हो और बड़े लोगों, वो, वो इसी की अक्कासी करता है बेसिकली। लेकिन चीज़ यही है कि लेफ्ट के जो आइडियाज़ थे यहाँ पे वो मैसेज तक नहीं पहुँचे और उस तरह से ब्रिज नहीं मेंटेन हुआ, क्योंकि हमने ये कहना शुरू कर दिया कि भाई ये तो सारी एथिस्ट होते हैं, इनका इस्लाम पे कोई यकीन नहीं है, ये रूसी हैं और ये सारा कुछ है। तो ये चीज़ है कि बेसिकली अनफॉर्चुनेटली मैस अपील नहीं है और अवाम के अंदर ज़्यादा बड़ा सेक्शन राइट विंग का है, इसीलिए आपको पॉलिटिकल क्लास भी वही दिखाई देती है और ये रिफ्लेक्शन होती है पब्लिक सपोर्ट का basically. That's what I think.
कोई पूछ रहा है dictators versus civilian leaders, civilian leaders, right?
ऑब्वियसली
ऑब्वियसली, हाँ।
with the of maybe Ataturk और somebody like that.
In some ep-, in some podcast he said he doesn't believe that every vote has equal value. So question is, what is this criteria? If it's education, then what kind of education, philosophy, science, literature, art, drama? ये मिसअंडरस्टैंड कर दिया या वाकई आपको लगता है हर वोट की इक्वल वैल्यू नहीं है?
नहीं, मैंने तो ये कहीं नहीं कहा कि हर वोट की वैल्यू नहीं, क्योंकि वोट की वैल्यू तो चेक ही नहीं होती, नंबर चेक होता है, पहली बात है। मैंने ये कहा है कि हर ओपिनियन की इक्वल वैल्यू नहीं है, ठीक है, क्योंकि कुछ ओपिनियन जो हैं वो क्वालिफाइड नहीं होती और कुछ जो होती हैं वो फैक्चुअल होती हैं। तो अगर ये एक इंसान आज उठ के कह दे कि मैं समझता हूँ कि औरत की कोई औकात नहीं है, उसे चपेड़े मारनी चाहिए, और मैं कहूँ हाँ ये तुम्हारी ओपिनियन है, मैं इसकी रिस्पेक्ट करता हूँ, नहीं मैं ऐसा नहीं हूँ भाई, तो ये चीज
आप फिरोज खान से भी बात करते हैं? फिरोज खान से भी आप बात कर रहे हैं?
<laughs> नहीं, फिरोज खान ब्लॉक करना चाहिए उसको।
हाँ।
तो खैर वो तो ये है, वैसे उनके भी शायद शेख ने मना किया हो कि तमीज़ से ट्रीट नहीं करना, तो इसीलिए वो ये कर रहे थे। बहरहाल यही है कि जो है मैं समझता हूँ सब बराबर नहीं होती, और एक डेमोक्रेटिक डिलूजन है कि तमाम सियासी ओपिनियंस बराबर हैं। मैं समझता हूँ जिस शख्स ने ज़िंदगी भर किताब नहीं पढ़ी उसको सियासत पे मुंह बंद रखना चाहिए, जिस तरह मैं सर्जरी पे या फिजिक्स पे मुंह बंद रखता हूँ उस तरह।
आप हर चीज में एक तो इमरान खान को ले आते हैं ना, यही तो मसला है आप पटवारियों का। आ, बहुत गालियां पड़ेंगी मुझे इस बात पर।
नहीं, आपने पढ़ी किताब?
Uh, ask him about the decline of populism in the developed world. कोई डिक्लाइन तो नहीं हुआ यार, लूला इलेक्ट हो गया है, uh, that's very good, but I do feel Trump is coming back as well.
नहीं, वो बोल्सोनारो 49% लेके हारा है, तो मैं नहीं समझता डिक्लाइन है, वो हेड टू हेड ही चल रहा है भाईजान।
Would Pakistan ever be peaceful or crime free or crime to be reduced? अल्लाह, इतनी उम्मीद, इतना अच्छा सवाल, <laughs> मुश्किल ही है, बताएं।
नहीं, इसमें वो एनातोल लीवन की किताब है Pakistan हार्ड कंट्री, वो आप पढ़ लें।
Yeah.
फॉल्ट लाइंस इतनी ज़्यादा कि इधर वायलेंस जो है वो मल्टी लेयर्ड है, एक स्टेट का है, एक पेट्रियार्की का है, एक क्लर्जी का है, पता नहीं कितने किस्म के वायलेंस हैं। तो ये नहीं हो सकता फिलहाल। ट्राइबल सोसाइटी से मॉडर्न सोसाइटी बनेगी तभी कुछ होगा।
अगेन लोगों को लगेगा कि मैं एक ही लकीर का फ़कीर बना हुआ हूँ, बट कौन पॉलिटिकल पार्टीज बनाता है इलेक्टेबल्स के लिए, कौन एथनिक डिवाइड को एक्सप्लॉइट करता है डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट्स को तोड़ने के लिए या पॉपुलर पार्टीज को डिस्ट्रॉय करने के लिए। नॉट सेइंग कि अगर ये ना करें तो सब हम हंकी डोरी हो जाएगा, बट डेफिनेटली फॉल्ट लाइंस को एक्सप्लॉइट भी किया जाता है और एक मकसद से, किसी वजह से कोई उसको करते हैं। Would love to hear you guys talk about nation building, community building in Pakistan. Would be a good chance. ओ, मेरा एक जोक भी आ रहा था। uh, अगर Pakistan में आप वीपीएन की जो सर्चेज हैं हमारी वो देख लें तो आपको समझ में आ जाएगा why she wrote Pakistan is a hard country. Would love to hear you guys talk about <laughs> nation building, community building in Pakistan. Would be a good change to talk about solutions instead of just discussing how Zia is the root of the <laughs> problem.
पहचान लिया आपने आयशा सिद्दीकी हमें। Perhaps discuss case studies in the relevance to Pakistan. Uh, लंबा सवाल है कि नेशन बिल्डिंग कैसे की जाए।
बस सबसे चीज़ बड़ी चीज़ ये है कि एक कॉमन मिथ क्रिएट करनी पड़ती है ना। युवाल नोआ हरारी को पढ़ लें आप तो वो यही कहता है कि नेशन की जो मिथ है वो उसमें जो वो उसकी क्रिएशन के बगैर तो जो है ना वो एक होमोजेनस फीलिंग आती ही नहीं है ना आपको कि हमने कॉपरेट करना है, सारा कुछ करना है। तो Pakistan अनफॉर्चुनेटली एक नेशन स्टेट तो नहीं बन सका। उसकी वजह यह है कि हमारी जो पाकिस्तानियत की सेंस थी वो तो उसी दिन फ्लॉप हो गई जिस दिन बांग्लादेश अलहदा हो गया हमसे। तो जो हमारा वो टू नेशन थ्योरी वाला जो इमारत बनाई थी वो हमारे सरों पे गिर गई आके, क्योंकि वो भी मुसलमान भाई थे, 51% थे हमारा, वो निकल गए और साबित हो गया कि मज़हब की बेस के ऊपर जो रियासत खड़ी की यहाँ पे उसके भी दो टुकड़े हो गए। तो साबित ये हुआ कि religion is not a strong glue to hold, hold the country in one piece actually, पहली बात। दूसरी बात फिर ये हुआ कि इंडिजिनस कल्चर्स को अंडरमाइन कर दिया। तो ये नेशन बिल्डिंग तभी होती है जब क्लैरिटी आती है कि आगे क्या करना है भाई, आए कहाँ से हैं, जाना कहाँ से है। I always say that Pakistan is a state with an existential crisis. जिस तरह एक इंसान को होता है ना कि मेरा पर्पस क्या है एग्जिस्टेंस का, ये मुझे पता ही नहीं है। और ये मुस्लिम लीगर्स का भी इशू था कि उन्हें भी नहीं कुछ खास इल्म था क्या करना है। हुसैन हक्कानी साहब की चार किताबें आप पढ़ें, इसके ऊपर आपको समझ आ जाएगी क्या है। तो इसमें सोल्यूशन की आपने बात की तो उसमें यही है कि let people define what पाकिस्तानियत is, don't impose your own sense of पाकिस्तानियत down their throats actually. और आप इंडियन मॉडल को देख सकते हैं कि वहाँ इतने लिमिटलेस कल्चर्स हैं, ज़ुबानें हैं, इवन उनकी कल्चरल इंडस्ट्रीज मुख्तलिफ हैं, उसके बावजूद वो एक स्टेट के अंडर अगर रह सकते हैं, आप भी रह सकते थे। लेकिन आपके यहाँ पर वही हुआ कि लीडरशिप ने कहा कि हमारा जो आइडिया है वो मटीरियलाइज होना चाहिए। तो यही है कि आप लोकल कम्युनिटीज़ को तभी रिस्पेक्ट करेंगे, जैसे एटीन अमेंडमेंट की तरह की चीज़ें हैं, अगर इनको इन द स्पिरिट ट्रांसलेट किया जाता तो शायद बहुत कुछ बेहतर होता। फिर कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि लोकल गवर्नमेंट्स के बगैर डेमोक्रेसी लेजिटिमेट ही नहीं है Pakistan में। कहाँ होती है लोकल गवर्नमेंट? कहीं भी नहीं। कम्युनिटी तभी बिल्ड होती है जब एक मुकामी लेवल के ऊपर सियासत प्रैक्टिस हो रही हो, और वो भी यहाँ नहीं होती है। एक एम एन ए ऊपर बैठा हुआ है इस्लामाबाद में, वो अपने हल्के में नहीं आता, उसने क्या कम्युनिटी बिल्ड करनी है। तो यही चीज़ है कि कॉन्स्टिट्यूशन को रिस्पेक्ट करें और पाकिस्तानियत की डेफिनेशन को अवाम पे छोड़ दें।
I agree with you. आपने हुसैन हक्कानी का जिक्र किया, रीइमेजिनिंग Pakistan में आपको इसका लंबा जवाब मिल जाएगा, बट इसका छोटा जवाब ये है कि नेशन बिल्डिंग आप कर सकते हैं, नेशन बिल्डिंग नहीं करके। भूल जाएं ये फिलोसॉफिकल मेटाफोरिकल नोशंस, आप नेशन बिल्ड करें ऑन द सोशल कॉन्ट्रैक्ट कि भाई इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी आप दे रहे हैं, बेसिक डेमोक्रेसी आप दे रहे हैं, बेसिक कोर्ट आप दे रहे हैं, एक इंसान अगर सड़क पे गोली मार दी जाए वो कोर्ट जाके उसको जस्टिस मिल सकता है, ये सारी चीज़ें इंश्योर कर दें, इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट इंश्योर कर दें, जॉब्स इंश्योर कर दें। बाकी ये जो मोहम्मद बिन कासिम पहला पाकिस्तानी था और हमेशा से यहाँ पे Pakistan बनना था, इस तरह की बातें रहने दें। Modern ideas and modern contracts पे नेशन बनाए। जी
मैंने कहा बेसिक डेमोक्रेसी आपने अयूब वाली टर्म यूज कर दी है, ध्यान से जरा।
अल्लाह नहीं नहीं, अल्लाह माफ़ करे, कभी नहीं। बेसिक डेमोक्रेसी तो मैंने नहीं बोला, डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स मे बी। नहीं नहीं, नॉन पार्टी में मैं बिल्कुल नहीं बिलीव करता। Which political party is the lesser evil, how to eradicate military from state matters. अल्लाह, तीन चार सवाल पूछ लिए हैं और आपका यूजर नेम भी डैडी प्यूटन है। uh, बाकी तो हमने डिस्कस कर लिए। Which political party is the lesser evil?
Well, lesser of the evils is still evil. I mean सबसे बड़ा मसला ये है कि हम ये भूल जाते हैं कि नहीं जी फिर इसको प्रेफर कर लें, प्रेफर कर भी लिया तो उसकी जो इवलनेस की जो, जो है ना वो <laughs> एक क्वालिटी है वो तो एग्जिस्ट करती है ना उसके अंदर बेसिकली।
Sure.
तो पहली बात यह है कि Pakistan के सियासी निज़ाम में मेन स्ट्रीम पार्टियों में से कोई एक भी पार्टी एंटी इस्टेब्लिशमेंट इस स्टेज के ऊपर नहीं है, ये समझ लें आप लोग। ये कहना बंद करें कि भाई उसने बयान दे दिया ये एंटी इस्टेब्लिशमेंट हो गया, उसने नहीं दिया ये प्रो इस्टेब्लिशमेंट हो गया। तो ये है कि establishment defines the state, that's why you can't say कि इनमें से कौन सा, जिसको मर्जी ले आए, नौकरी जब उनकी करनी है तो कोई भी आ जाए, कोई अच्छा नौकर है कोई बुरा नौकर है, ये बात है, लेकिन है सारे नौकर। अगर आपने पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स की लेजिस्लेशन की बात करनी है, दो चीज़ें सिर्फ कह रहा हूँ, मेरे ऊपर जियाले का ठप्पा ना लगा देना, लेकिन वो सिर्फ पीपल्स पार्टी है। जितनी Pakistan में लेजिस्लेशंस हुई हैं पहले, बेशक वो गिलगित की असेंबली बनाना हो, कश्मीर के हवाले से हो, तिहत्तर का आयन देना हो, अठारहवीं तरमीम हो और मार्शल लॉज का रास्ता बंद करना हो, वो सारी की सारी पीपल्स पार्टी ने लिखी। तो पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर पीपल्स पार्टी के अलावा किसी को पता ही नहीं है कि काम करना कैसे है, बिल कैसे लिखना है, टेबल कैसे करना है। उसके अलावा अगर पार्लियामेंट से बाहर आ जाए तो वो भी फारिग है मुझे लगता है, तो इसीलिए मैं उनको भी प्रेफर नहीं करूंगा। तो मैं तो भाई इस मामले में कोई ओपिनियन नहीं दे सकता, क्योंकि एक बड़ी पूरी पार्टी को सपोर्ट करना is very difficult for me.
Yeah, and I, I don't know why people ask कि भाई आप बता दें हमें और हम सब आपके कहने पे कर लेंगे। आपको जो चीज़ सही लगती है आप उसको वोट कर दें। दिस आइडिया कि जिहाद है वोट करना, एक फरिश्ते हैं और दूसरे जल्लाद हैं, इस बाइनरी से बाहर आ जाएं। सबके मसले मसाइल हैं, उन विद इन दैट पैराडाइम आपने जिसको वोट देना है आप दे दें। लाइक muzammil सेड कि आई एग्री लेजिस्लेशन पीपीपी का है, आपको लगता है रोडें बनाने बेहतर है। आई, अ, अगर एक लॉजिस्टिकल प्रैक्टिकल लेवल पे बात करेंगे तो पीपीपी पीएमएलएन के पास अनफेटर्ड पावर अब हो नहीं सकती, बिकॉज मीडिया उनके खिलाफ है, जुडिशरी उनके खिलाफ है, मासेस भी उनको गालियां देती रहती हैं, तो वो जो भी करें उनकी चीज़ें बड़ी स्क्रूटनाइज होती हैं। Whereas Imran Khan gets away with a lot more and gets unfettered power, where the establishment is also, uh, at least in 2018 was on the same page, uh, with him. So उस मॉडल से बाहर आए, the 2008 to 2018 period that we had was still better in Pakistan because checks and balances एक दूसरे के इंस्टीट्यूशंस के ऊपर बहुत ज़्यादा थे, whereas what we want is a messiah, which उस, उस मेंटालिटी से हमें बाहर आने की ज़रूरत है। Phil-, philosophical thoughts on morality होनी चाहिए। Done, next. <laughs>
नहीं, मोरालिटी तो नहीं, अब एवोल्यूशन मॉरल्स की कैसे होती है इसको पढ़ें आप। और इस पे एक, एक राइटर है पॉल री नाम है उसका, लुडविग, लुडविग री, तो उसने एवोल्यूशन ऑफ मॉरल्स पे बड़ा अच्छा काम किया हुआ है, उसको पढ़ सकते हैं। तो बेसिकली जो Nietzsche जिस तरह से एक्सप्लेन करता है मॉरल्स को, वो तो यही करता है कि हुआ ये कि एक प्री मॉरल पीरियड था प्री हिस्टोरिक टाइम्स में। तो उसके बाद जब हमने देखा रोम ने जब सकम किया क्रिश्चियनिटी को, तो उसने कहा कि वो एक ऐसा इवेंट है जिसने सब बदल के रख दिया, क्योंकि जो स्क्लावन मोराल यानी कि जो स्लेव मोरालिटी है वो प्रिवेल कर गई, और फिर कॉमन गुड अच्छा हो गया, और कुछ चीज़ें हमने अच्छाई में डाल दी, कुछ बुराई में डाल दी, एक बाइनरी बना दी उसकी। तो ऑब्वियसली बड़ी सब्जेक्टिव चीज़ है मोरालिटी भी, और इस पर बड़ी लंबी डिबेट हो सकती है फिलोसॉफिकल अगर कोई और रेलेवेंट डिस्कशन हो तो, लेकिन फिलहाल आप उसको पढ़ सकते हैं।
Why are Punjabis treated differently?
Well, underprivileged Punjabis are not treated differently, I think, क्योंकि वो अगर जिस तरह हम साउथ पंजाब की अभी बात कर रहे थे या और चीज़ों की कर रहे थे, ये साहिवाल के अंदर जो फैमिली को मारा था वो भी पंजाबी थे बेसिकली। तो जहाँ तक बात आती है रियासत की तरफ से राइट्स देने की, तो वो शायद इतना फ़र्क नहीं होता, लेकिन जो पॉलिटिकल लीडरशिप है हाँ वो मुख्तलिफ रही है, क्योंकि जो पाकिस्तानियत का आइडिया था वो ज़्यादा लोगों को यहाँ समझ आता है। उसकी वजह यह है कि जहाँ थोड़ा प्रिविलेज होता है ना, वहाँ लोग सपोर्ट करते हैं सिस्टम को, जहाँ प्रिविलेज नहीं होता वहाँ सिस्टम के खिलाफ हो जाते हैं। जब एक पश्तून कहता है कि यार हमें कोई हुकूक नहीं मिल रहे, सड़क पे आता है, तो हमें समझ नहीं आती है क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ना हमने कभी फाटा देखा, बलोचिस्तान हम वैसे नहीं गए, तो इसीलिए उनके लिए सेंस बनाना बड़ा मुश्किल है कि यार इनको क्या तकलीफ है, हम तो आराम से रह रहे हैं, हम ये गुलबर्ग में फिरते हैं, डीएचए में फिरते हैं, मैकडोनल्ड्स भी जाते हैं, बच्चे भी हमारे एलजीएस में पढ़ते हैं, इन्हें क्या मसला है। तो ये है कि आप उस तरह से सेंस नहीं बना पाते और जगहों की, तो इसीलिए बाय डिफॉल्ट ही अगर एक अर्बनाइज्ड पंजाबी बंदा है और वो लाहौर में रह रहा है, इस्लामाबाद में रह रहा है कहीं पे, तो उसकी जो सेंस ऑफ पाकिस्तानियत है वो बड़ी प्रो प्रो होगी, प्रो स्टेट सेंस होगी, प्रो एस्टेब्लिशमेंट सेंस होगी, क्योंकि उसने कभी वो वो नई चीज़ें देखी कि घर में बोरी बंद लाश आ जाए या कोई ड्रोन अटैक यहाँ पर हो जाए सड़क के ऊपर, या किसी को कोई मार के फेंक जाए इधर सड़क के ऊपर, ऐसा नहीं देखा उसने। तो इसीलिए they are seen, they are suppose to be the friendlies of the state. और इसी तरह पॉलिटिशियंस की आप मिसाल ले लें, इमरान खान साहब भी पंजाब से हैं बेसिकली, जो बातें करके वो सड़क पे फिर रहे हैं इस वक्त, इससे आधी बातें भी अगर अताउल्ला मेंगल ने की होती या किसी और ने की होती तो वो पता नहीं फांसी पे चढ़ गए होते इस टाइम पे। ये चीज़ है कि इस लिहाज से प्रिविलेज मिलता है क्योंकि आप स्टेट को एक मुख्तलिफ एंगल से देखते हैं, दैट्स वाई।
Yeah, I think all things being equal, obviously अगर कोई एक बलोची फ्यूडल लॉर्ड है और एक कोई बॉन्डेड लेबर है प-, साउथ पंजाब में, they're, they're not equal. But if all things being equal, right, Manzoor Pashteen is treated differently than Ammar Ali Jan. Arshad Sharif को एक रेड लाइन पूरे मुल्क ने बना दिया और बिल्कुल एक ज़्यादती थी, लेकिन Baloch journalist, Pakhtun journalist, Sindhi journalist ये तो डेली मरते हैं और किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, राइट। शहबाज गिल दो दिन जेल जाते हैं और इंटरनेशनल मीडिया में भी खबरें आनी शुरू हो जाती हैं, हाईलाइट होना शुरू हो जाता है। अली वज़ीर इतने टाइम से जेल में और किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और जो आपने एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस की बात की थी वो बेसिकली सेंटर से आता है ना, सेंटर पंजाब के अंदर है। How they thought of Bengalis as being traitors, similar ideas do exist about Balochistan, Punjab, uh, Sindh, to the extent के आज किसी की एक वीडियो भी आई थी, आपने भी देखी होगी, मैं उनका नाम भूल गया, रज़ा राजी, जिन्होंने कहा था जी पंजाब यूनिवर्सिटी में ये बलोच पश्तून स्टूडेंट्स, क्या नाम है उनका,
रिजवान, रिजवान रजी,
हाँ, कि ये प-, ब-, पश्तून स्टूडेंट्स उठ के आ जाते हैं, इनको हम जगह दे देते हैं, वरना तो ये ट्रक अड्डों वाले इनकी औकात है। सो आप इस तरह अगर देखेंगे उन लोगों को तो what do you expect?
ये वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट माने जाते हैं, उनको उठाया भी गया था पिछले साल। लेकिन यही मैं कहता हूँ कि ये जो सारे एंटी एस्टेब्लिशमेंट इस्लामाबाद के, लाहौर के सहाफ़ी हैं ना, अगर इनके सोशल व्यूज पूछेंगे तो आपको ना नौजिया होना शुरू हो जाएगा, इसीलिए किसी काम के नहीं है।
What are his views on the current state of journalism? Good segue. Uh, I planned this exactly कि ये journalism की बात करेंगे और फौरन ये सवाल आ जाएगा। What are his views on the current state of journalism in Pakistan, where his objective, where is objective analysis and why real issues like structural reforms, education, poverty, socio-economic equality not part of the debate in any media which could bring practical solutions? भाई ratings की दुकानें हैं हमारा मीडिया। अ, मुबशर zaidi ने इस पे बहुत अच्छी बातें की थी। मतलब अभी भी सिंध अंडर वाटर है और किसी को कोई परवाह नहीं है फॉर डेज।
बिल्कुल I agree with you, I think you have answered the question, क्योंकि उसमें मैंने भी ब्लैक होल में इस पर लंबी डिस्कशन की थी कि जहाँ से रेटिंग आती है वही इशू हाईलाइट होगा, क्योंकि बेसिकली तो, अ, surplus value is the only goal. और वो वही बात है कि मीडिया का जो बेसिक रोल है हम उसको कंफ्यूज होते हैं। हम असल में हम सोचते हैं ये रिस्पॉन्सिबल होगा, ये जस्टिस के लिए काम करेगा, लेकिन उसका सिर्फ ये है कि, अ, gather an audience and sell it to an advertiser, that's it.
In his views, what can ordinary Pakistan's non, Pakistanis non-policy makers do to affect change in society? Structural problems तो हैं, मान गए, but how do we use our agency to bring progress to society? आप या मैं क्या कर सकते हैं in our lives, uh, to that effect? आप कनाडा का वीज़ा ले सकते हैं या नेशनैलिटी ले सकते हैं।
Well, that's the, that's a good solution, by the way. But apart from that, uh, I think what you have in your hand right now, the device that you are typing this message on, is unprecedented faculty that you have to convey and channelize your thoughts. So if you think and you speak and you write about your ideas और counter culture create करने का एक हिस्सा बनते हैं, so that is the most basic role that you have. Khan साहब को देख लें, जो लोग इनको सपोर्ट करते हैं उन्होंने इसी चीज़ को इस्तेमाल करके, बोल के, अ, नारेबाजी करके, लिख के, वीडियोस बना के, ट्रेंड चला के उनको कहाँ पहुँचा दिया बाकी लीडरशिप से। तो अपने आइडियाज़ को कंप्लीटली कॉन्फिडेंस से असर्ट करें, लिखें, बोलें और सोचें, तो फिर एक काउंटर कल्चर क्रिएट होगा। आपका सबसे बड़ा रोल ये हो सकता है, जो बड़ा आसान भी है।
It's very difficult also to fight this disinformation and salute to people who do it. I mean, Arshad Sharif की एक फेक माँ बनाकर उसकी एक वीडियो वायरल कर दी।
हाँ,
अब आप किस, आप किस किस को जाकर बोलेंगे? एक टाइम जब arshad sharif का मर्डर हुआ है, पूरे मुल्क के इमोशंस आए हैं, आपने एक वीडियो बनाकर कि arshad sharif की माँ का बयान है व्हाट्सएप में सबके घर पहुंचा दी। अब आप किसको बोलते फिरें कि नहीं भाई ये उसकी माँ नहीं है, ये उसकी माँ नहीं है। So to fight that disinformation is a tough job.
बिल्कुल बिल्कुल, I agree.
He mentioned that we need a strong debate culture to promote intellectualism. How can we achieve this considering the resistance by certain groups and extremely low literacy rate? Uh, जो muzammil ने पहले भी बात की वो बातें सच हैं, बट अपनी ज़िंदगी का, uh, सोच कर, जान की अमान पाकर बातें किया करें।
Well, I think you have to be smart enough to find the euphemism of some hard terms which could, you know, kind of instigate violent mobs and stuff. If you're smart enough, आपको पता है कि किस जगह पे क्या बात हो सकती है, कितनी हो सकती है और उसके लिए क्या टर्म इस्तेमाल हो सकती है, so you'll get away. Point ये नहीं है कि जो दिमाग में आ रहा है वो कैमरा ऑन किया बोल दिया, फिर तो भाई अगले दिन आप गायब हुए होंगे, हमें ना कहना। फिर बात यही है कि आपने अपनी बात इस तरह से करनी है कि बात हो भी जाए और ना हो किसी के सामने। तो हम भी इसी तरह सर्वाइव किए हैं अब तक, और मैं ये नहीं कह रहा कि इससे इंसान सर्वाइव करता ही रहता है, क्योंकि Pakistan में तो वो कहते हैं ना काफका एस्क, जो काफका का जो, जो किताब है द ट्रायल, यहाँ कुछ नहीं पता होता कि कहाँ से ट्रायल शुरू हो, कौन कर रहा है, मेरे पे इल्ज़ाम क्या था, एम ही उठा के ले जाएंगे एक दिन आपको आपके, आपके कमरे से। तो इसीलिए बेसिक चीज़ ये है कि मैनिपुलेटिव होना और स्मार्ट होना will win over truth here. तो बेसिकली आपने ये सोचना है कि मैंने स्मार्ट कैसे प्ले करना है, ट्रू प्ले करना is not the objective.
Obviously last week बहुत ज़्यादा ही इमोशंस चार्ज हुए हुए थे, बट मुझे किसी ने व्हाट्सएप पे भेजा कि आप ये क्यों नहीं बोलते, और it's somebody I know, तो मेरी काफ़ी हटी हुई थी, तो मैंने उसको काफ़ी गालियाँ भेजी। मतलब कि यार आप लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि हम लोग सब बोलेंगे, सारी बातें करेंगे, आप लोग अपने कमरों में बैठे रहेंगे and you guys will do nothing, and हमसे सब बुलवा कर हमारी <laughs> ज़िंदगी आप, अ, ऑन द लाइन लगा देंगे। इवेंचुअली हम बोल ही देते हैं वो सारी बातें नाना करके, बट प्लीज़ थोड़ा तो ख्याल रखा करें।
ऑडियंस मेंटालिटी है ना, वो पोस्टमैन ने यही कहा था कि people would become audiences only. अब एक आपकी ऑडियंस है, एक मेरी है, एक arshad sharif की थी, एक इमरान रियाज की है, तो हर एक ही ऑडियंस उससे अपील करेगी कि तुम ये बात कर दो भाई, तुम क्यों नहीं कर सकते, दो आंखें नहीं है तुम्हारे पास, दिमाग नहीं, जुबान नहीं है, लेकिन ऑडियंस मेंटालिटी है कि एक क्रिएटर, अ, जो बंदा है जो कंटेंट बना रहा है वो ये बात करे, मैं चाहता हूँ भाई खुद कर लो तुम उठ के।
Yeah, and I, I mean, there's always potential, right? हम दोनों ने भी तो ऐसे ही शुरू किया था, एक फोन ही उठाकर। I mean, look at somebody like Shayan Ali, has no achievements in life, is what 17, 18, but कोई tens of hundreds of thousands probably follower हैं just from doing stupidity every day.
Who's that?
यार वो जो रोज नवाज शरीफ के एवन फील्ड अपार्टमेंट के बाहर वीडियो बनाता है कि मैं आ गया हूँ नवाज शरीफ, मैं आ गया हूँ और मुझसे तुम डरते हो और मेरे से junaid सफदर ने बोला कि हम तुमको पैसे देंगे, but I said no, we're Imran Khan soldiers.
मैंने उस पर एक मीम पोस्ट किया था, मुझे उसका नाम नहीं पता था, तो वो याद आ गया मुझे।
मतलब उसके ओपिनियंस और उसकी हरकतों को आप जितनी भी गालियां दें, अगर वो चलो पैसे वैसे नहीं ले रहा, उस चीज को हम साइड पर रख दें, if he genuinely believes in that bullshit, he is out there every day, school education सारी बकवास छोड़कर।
hmm. He is the true manifestation of the PTI intellect, by the way.
तो
Very charged in stuff, you know.
but I think it's also the attention economy, right? उसको अटेंशन मिल रही है तो वो कर रहा है और स्टूपिड हो रहा है। अ, उसका वो जो अरेस्ट होना था वो भी उसके लिए इतनी बड़ी सक्सेस थी कि भाई अटेंशन ही मिल गई।
बिल्कुल, खान साहब ने ये भी कह दिया कायद आज़म को कैंसर था इसलिए डेथ हुई थी। तो अब जब लीडर ने कायद को कैंसर करा दिया तो फिर आगे फॉलोअर भी यही होंगे भाई।
अभी आप देखें व्हाट्सएप पे फैला हुआ होगा कि कायदे आज़म का इलाज इमरान खान ने शौकत खानम में करवाया था। I and people will believe it. Turning
अब आगे ना हो ऐसा।
turning point in life.
Turning point in life was, uh, 2019. That was the point when I started speaking and asserting myself, and I decided to finally come out of the shell. And some personal reasons were very, uh, you know, very counterproductive for me. And I had a very good breakup. That was a turning point in my life.
Uh, इस शो को समीना पीरजादा कर देते हैं। दिल दुखा था।
दिल दुखा तो वो क्या बा-, आपकी दीवार भी पीछे नीली है, तो वो ऐसी नीली दीवार के आगे बैठती है, ऐसी बातें करती। दिल यार क्या दुखा। हमारे यहाँ पे सिर्फ एंगेजमेंट्स को, शादियों को लोग सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन कुछ चीज़ों से जान छुड़ाना भी आपके लिए बड़ा अच्छा साबित होता है। तो कोई दिल नहीं दुखा था, बल्कि बड़ा अच्छा हुआ था, ये कहूँगा मैं।
आप, आपको चाहिए इस पे भी आप व्लॉग बना दें। You नो लाइक
नहीं यार, ना, फिर वो यही होगा कि हेलो मैं हूँ डकी भाई, आज मेरी अम्मी ने नाश्ता बनाया।
नहीं नहीं, आप अपने स्टाइल में बनाया, आप बोले अ, अस्सलाम वालेकुम, ये जो पूरी कौम बोलती है ना कि हार्ट ब्रेक हो गया, आप डिजर्व करते हैं ये। When you sit at home and do nothing, this is what will happen. Nietzsche कहता है if you were born in darkness then you will stay in the darkness. तो आप लोग अंधेरे में बैठे sms भेज रहे हैं, व्हाट्सएप फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज रहे हैं लड़कियों को, और आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं रिलेशनशिप्स होगा। Relationships are nothing, it is all individualism. जो दो लोग होते हैं वो Nietzsche ने कहा है कभी रिलेशनशिप में एक दूसरे के लिए नहीं जी सकते, you have to live for yourself. मैंने ब्लैक होल में भी ये बातें की थी, मेरा <laughs> लेक्चर देख।
I was dreading this, but you know, you, you finally था यही अभी तक हुआ नहीं, बड़ी
What is his idea of revolution?
Well, it's very individualistic in nature. मैं उस तरह की रेवोल्यूशन को अवेट नहीं करता कि एक पूरी क्लास उठे और वो जाके बम मार के आ जाए सदारती महल के ऊपर, जिस तरह स्टॉर्मिंग ऑफ द बैस्टिल हुई थी फ्रेंच रेवोल्यूशन में। मेरा ख्याल है वो दौर गुजर गया है, ये बड़ी आइडियलिस्टिक बात है। और अब इंटरनेशनल कम्युनिटी आपको ऑस्ट्रसाइज कर देती है अगर आप ऐसी स्टेट ले आए एकदम से जो लेजिटिमेट ही ना हो, तो आपको यूएन ही फारिग कर देगी इतनी बात पे। तो मेरे लिए रेवोल्यूशन यही है कि आप स्टेट के ऑपरेशन को पर्सनल पावर अटेन करके एस्केप कर दें। आप नीचे से उठें लोअर क्लास से, और आप अपने पोटेंशियल्स को यूटिलाइज करें, ट्रांसलेट करें, and you reach the maximum, the maximization of your potential. और फिर जो रियासत का, जो मुआशरे का, या जो क्लर्जी का, या पेरेंट्स का जो ऑपरेशन है उसको इवेड कर दें, अगर उससे ऊपर उठ जाएं तो मेरे लिए वही इनकलाब है। और अपने लिए भी मैंने ऐसी सोचा था।
Newspaper और journalist he trusts.
Newspaper number one is Aizaz Syed. I think he's somebody who has a very defining career and he always spoke truth to power, so I respect his opinion as well. इसके अलावा डॉन पढ़ता हूँ हमेशा, अपना शो जो करता हूँ आजकल मैं, उसमें भी मैं डॉन के एडिटोरियल जब तक ना पढ़ूँ मैं शाम को ऑफिस नहीं जाता। थोड़ी ओपिनियन आपकी कुछ चीज़ों पे मिल जाती है अच्छी आपको। इसके अलावा क्या कहना चाहिए, अगर, अगर ब्रॉडकास्ट journalism में बात करें तो कुछ अच्छे जर्नलिस्ट, नदीम मलिक बहुत अच्छे हैं। वो इसलिए पॉपुलर नहीं है कि उन्होंने कोई साइड नहीं पकड़ी, हर, वरना जो इंटरव्यू की उनकी सेंस है वो बड़ी रैशनल सेंस है, जो उनकी क्वेश्चनिंग है बड़ी रैशनल है, इस बारे में बात नहीं होती, बट आई लाइक हिम। और Mohammad Malik is also fine, ठीक है, बेहतर है। तो शाहजेब खान ज़्यादा, मतीउल्लाह जान की ओपिनियन देख लें, असद अली तूर की देख लें, so I think it's good because वो ऐसे लोग हैं जिन्होंने मारे खाई हुई हैं तब भी अपनी बात की है, तो उन्होंने कोई प्रिविलेज नहीं लिया एकदम से जो उनसे छीना गया तो खिलाफ हो गए, एंटी एस्टेब्लिशमेंट हो गए, ऐसी चीज़ नहीं है। So that's why these are some names which I can think of.
Why do you think real investigative journalism is dying?
Well, because it's the prevalence of mass culture. तो वो थियोडोर अडोर्नो की ये थ्योरी है मैस कल्चर की, तो उसमें यही होता है कि अगर मैस कल्चर आपका प्रिवेल कर जाता है किसी माशरे में, तो ऑब्जेक्टिविटी वो मैटर नहीं ना करती बाद में, वो फिर फिल्म इंडस्ट्री हो या फिर वो स्पोर्ट्स हो, एंटरटेनमेंट का एक कल्चर जो है उसका राइज आ जाता है। तो इसीलिए फिर मसालादार बातें करनी पड़ती हैं अपने ब्लॉग्स में और फेक न्यूज़ फैलानी पड़ती है, क्लिक बेट बनाना पड़ता है, व्यूज़ भी उसी पे आते हैं। तो इन्वेस्टिगेटिव journalism इसीलिए डाई आउट कर गया कि जो वो लोग काम कर रहे थे उनको ना कोई वैल्यू दी गई, ना उनके घर के एक्सपेंस पूरे होते हैं। इवन मैं बजाते खुद लिखना चाह रहा था, मैं पहले एक अखबार से आगाज़ किया मैंने journalism का, लेकिन देखा कि यार यहाँ तो बदहाल ही रहूँगा, ना कोई मेरा लिखा हुआ पढ़ेगा, ना मुझे कुछ मिलेगा और ना मेरी बात आगे पहुँचेगी, रीडरशिप ही नहीं है तो क्या करूँ। तो फिर ज़बरदस्ती फिर मजबूरन कैमरे के आगे आके बैठे थे। तो ये चीज़ है कि मैस कल्चर का जो राइज है इसने अनफॉर्चुनेटली हरा दिया है ऑब्जेक्टिविटी को।
Are you a nihilist?
Well no, I can't say I am a nihilist. Obviously ऐसी कुछ थॉट्स होती हैं जो कन्वर्ज करती हैं, चाहे वो सियासत में हो, मोरालिटी में हो, डॉगमास को लेकर हों और चीज़ों को लेकर हों, तो वो तो आ जाती हैं, लेकिन मैं नहीं समझता मैं हूँ, क्योंकि I always strived to create meaning in things, और मेरी हैप्पीनेस भी मीनिंग से एसोसिएटेड रही है हमेशा से। वो सुपरफिशियल हैप्पीनेस नहीं होती, ना मैं हेडोनिस्ट हूँ कि लाइफ को एंजॉय करने की थ्योरी हो सिर्फ कि यहाँ सब बहुत अच्छा है, पार्टियां करो, नचो गाओ, तो शराबा पियो, खाली ये चीज़ समझ नहीं आती मुझे। तो मैं ये यही कहता हूँ कि वो एसोसिएटेड होनी चाहिए किसी।
आप कराची आए, मैं समझा दूंगा ये सारी चीज़ें, आप आए तो।
मैं वेट कर रहा हूँ इस चीज़ का कि मुझे आप इस चीज़ पे कन्वर्ट <laughs> तो ये है कि नाइलिस्ट नहीं कहता, वो जो मिथ ऑफ सिसिफस है एल्बर्ट कमू, वो पसंद है मुझे कि अपना मीनिंग जो है ना वो आप स्ट्राइव करके इस तरह से क्रिएट करें, चाहे अगर नहीं भी है तो आपके में, आपके अंदर इतनी पोटेंशियल होनी चाहिए कि आप फाइट करें एग्जिस्टेंस से।
भाई। हम्म। उसका एक बड़ा अच्छा कोट है ना, we must imagine Sisyphus happy. उस, उस, उन लफ्ज़ों ने मेरी थोड़ी ज़िंदगी बदल दी थी। आपको मैं ले आता हूँ नाहिलिज्म की तरफ अगले सवाल से। What, what to do if your whole family is a PTI supporter?
Well, pack your bags and leave.
<laughs> आप एविडेंस की बात करते हैं, आप कराची हैं, आपको हम एविडेंस देते हैं कि इस ज़िंदगी में हेडोनिस्टिक लाइफ में कितने फ़ायदे हैं। I know आपका एक शो है, आपको भागना भी है, तो ये आखिरी सवाल पूछ लेते हैं। आप दोनों मस्त काम करते हैं, पर क्यों करते हैं?
क्यों करते हैं ये, इसका आप ही जवाब, ओवर टू you.
यार मुझे खुदा की कसम इसका जवाब नहीं पता कि मैं ये क्यों करता हूँ। स्पेशली लास्ट वीक मैंने बहुत सोचा है कि मैं क्यों कर रहा हूँ ये।
क्या जवाब मिला फिर?
पता नहीं, I genuinely I do not have the answer for that. It's, it's not my dream. This podcast is not my passion. Uh, I, I have no idea why, why I continue to do it, but it's just, uh, maybe the negative is true. I, I cannot not do it, right? Like even after Arshad Sharif's murder, a lot of people told me, a lot of like friends and khair khwah told me to shut up and not say certain things. दो तीन दिन मैंने कुछ नहीं बोला, लेकिन फिर नहीं मुझसे रहा गया. So I cannot not do it. Uh, that's, that's the only reason I do it.
Well, I would say कि जिस तरह हे-, हेगल का एक कॉन्सेप्ट है एंटोलॉजी का, कि वो कहता है कि नेचुरल पर्पस होता है हर इंसान का एक, और उसको वो डिस्कवर करता है आहिस्ता आहिस्ता कि यार जिस तरह एक आर्टिस्ट है उसको एक उम्र में समझ आती है मेरी आवाज़ अच्छी है, मैं सुर अच्छे लगा सकता हूँ, मैं इंस्ट्रूमेंट अच्छा प्ले कर सकता हूँ। कोई, कोई पेंटर है तो वो देखता है कि मेरे पास ये, ये वाला टैलेंट मौजूद है। तो अगर आपने सेल्फ एक्चुअलाइज किया है और आपको अपना नेचुरल पर्पस मालूम हो गया है कि मेरे अंदर इंग्रेन्ड है ये चीज़ें और मैंने इसको ट्रांसलेट करना है, तो फिर एक मीनिंग क्रिएट होता है। तो अपना काम अगर मेरे से पूछा जाए तो मैं इसीलिए करता हूँ because I have discovered that there is this potential inside me, और इसको ट्रांसलेट करना is my contribution to the overall spirit of the world, as Hegel puts it.
Thank you so much Muzammil. Uh, आप शो करें अपना एंड जाते जाते कौम को कोई आप मैसेज देना चाहेंगे?
Well, the message stays the same as it is every time. Think for yourself and never succumb to propaganda. Always double check things. And, uh, congratulations to you as well, because मैंने आपका काम देखा है रिसेंटली, और मिफ्ता इस्माइल हूँ, आतिफ मियाँ हूँ, बड़ा आपने ग्राउंड ब्रेकिंग चीज़ें की हैं और मैंने देखा है आपने बड़ा स्क्रैच से स्टार्ट किया था, यहाँ तक आप आए हैं। So I wish you good luck as well. I think what you are doing is contributing very positively to a counter culture on social media.
Right back at you bro. I think, uh, जब हमने पहली पॉडकास्ट की थी, अब तो उसको काफ़ी ज़्यादा साल साल से तो ऊपर ही हो गया, आई थिंक वो डेढ़ साल हो गया,
Yeah.
राइट?
डेढ़ साल, I guess.
हाँ, so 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 you also come along way, माशाल्लाह, you have a show on mainstream television, prime time now. तो good to see you soar, wishing you all the best, wishing you all the success. अल्लाह आपको खुश रखे। और जो सवाल आपने मुझे व्हाट्सएप पे भेजा था वो मैंने नहीं पूछा, वरना <laughs> आज का क्लिक बेट मिल जाता हमें। <laughs>
Lord.
Thank you everyone. <laughs> Thank you for listening. Take care. Bye bye.